Hello friends, welcome to my YouTube channel. और हम लोग डिस्कस कर रहे हैं करंट अफेयर ऑफ AUGUST 2023। आज के इस लेक्चर में बेसिकली हम लोग SECURITY की बात करने वाले हैं, लेकिन थोड़े सा हमारा जो है इकोनॉमी का पार्ट बच गया था, उसको पहले हम डिस्कस करेंगे। आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि अगर वीडियो में आपको जो भी कमियां लगती हैं या जो भी आप चाहते हो कि इम्प्रूवमेंट होना चाहिए तो आप कमेंट करके ज़रूर बताइए, जिससे इस सीरीज को और भी बेटर बनाया जा सके। वीडियो आपको पसंद आए तो इसको लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और channel को SUBSCRIBE कीजिएगा। तो स्टार्ट करते हैं अपना डिस्कशन। हमारा जो पहला टॉपिक है वो है public tech platform for frictionless credit. तो ये जो फ्रिक्शनलेस क्रेडिट की बात चल रही है, आरबीआई ने एक लॉन्च किया है, एक पायलट प्रोग्राम है जिसमें पब्लिक टेक प्लेटफॉर्म बनाया जाएगा। किस चीज़ के लिए? फ्रिक्शनलेस क्रेडिट के लिए। अब इसमें हम क्या करने वाले हैं, तो ये जो प्रोग्राम है इसमें एंड टू एंड प्रोग्राम है। मतलब कि आपको क्या होगा कि जैसे मान लीजिए कोई बैंक है और आप एंड यूजर हो, तो आपका जो डेटा एक प्लेटफॉर्म पर स्टोर किया जाएगा, जैसे कि आधार कार्ड है, लैंड रिकॉर्ड है, या फिर कोई भी तरीके का डाटा है, पेन है तो पैन कार्ड है, तो वो एक जगह पर रहेगा। जब भी आप बैंक की सर्विसेज लेने जाओगे तो वहाँ से वो डाटा एक्सेस हो जाएगा और आपके सारे डॉक्यूमेंट वहाँ पे पहुँच जाएंगे और आपको जो है फ्रिक्शनलेस लोन मिल जाएगा। ये डेवलप किया गया है स्पेशली आरबीआई के इनोवेशन हब के द्वारा, जो कि एक होली सब्सिडरी है आरबीआई की। अब इसमें जैसे ज़्यादातर फोकस किया गया है, फॉर एग्जांपल आप देखिए जैसे किसान क्रेडिट कार्ड है, ठीक है, डेयरी लोन है, एमएसएमई लोन है, पर्सनल लोन है, आपको कुछ भी चाहिए तो आपको क्या करना है, सीधा वहाँ पे जाना है, आपके डॉक्यूमेंट पहले से ही हैं और जब डॉक्यूमेंट पहले से हैं तो आपको फ्रिक्शनलेस लोन मिल जाएगा। लेकिन अभी ये programme all over India run नहीं किया जाएगा, केवल कुछ डिस्ट्रिक्ट्स में रन किया जाएगा ऑफ मध्य प्रदेश, तमिलनाडु, कर्नाटक, उत्तर प्रदेश एंड महाराष्ट्र के। ठीक है, तो ये बहुत ही अच्छा प्रोग्राम है जो आरबीआई के द्वारा लाया गया है कि अब हम जो लोन दे रहे हैं वो भी पेपरलेस, अ, उसका जो है प्रोसेस रहेगा। अब इसके बेनिफिट क्या होंगे, तो सबसे अच्छा बेनिफिट ये हो जाएगा कि जो लोन है हम वो डोर स्टेप पे डिस-, अ, डिसबर्समेंट कर रहे हैं, यानी कि डोर स्टेप पे पहुंचा रहे हैं। और क्यों डोर स्टेप पे पहुंचा रहे हैं, क्योंकि आपको कुछ करना नहीं है। पहले अभी आपको क्या है, लोन लेना पड़ता था तो पता नहीं कितना, अ, डॉक्यूमेंट और पेपर वर्क होता था, तो ये तो विदाउट पेपर वर्क है, तो आप इजीली इसको एक्सेस कर सकते हो। फ्रिक्शनलेस क्रेडिट मिलेगा, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। और साथ ही साथ क्या है कि यहाँ पे बैंक भी अच्छे हो जाएंगे और क्रेडिट रिस्क भी कम हो जाएगी। अब बैंक क्यों हेल्दी हो जाएंगे, क्योंकि देखिए यहाँ पे आपका सारा डिटेल है, डिटेल होगा तो आधार का भी होगा और बैंक के रिकॉर्ड्स भी होंगे सारे कि आपने कहाँ से कितना क्रेडिट लिया है, क्या आपने उसको कैसे पे किया है, तो मतलब आप कहीं डिफ़ॉल्टर तो नहीं हो, तो ये सब डेटा बैंक के पास अवेलेबल रहेगा। तो अब बैंक इससे ईजिली एक्सेस कर पाएगा कि आपको लोन देना चाहिए या नहीं, आपकी, अ, जो देनदारी है वो किस तरीके से, आपकी क्रेडिट रेटिंग क्या है, है ना। और साथ ही साथ ऑपरेशनल कॉस्ट भी कम हो जाएगा, स्पेशली अगर हम बात करें तो कंज्यूमर के पॉइंट ऑफ व्यू से।
ओके, हमारा जो सेकंड टॉपिक है वो है CAG audit report on railway finance. CAG की जो है ऑडिट रिपोर्ट आई है रेलवे फाइनेंस को लेकर के भी। इसमें कैग ने क्या बोला है कि देखिए जो ग्रॉस ट्रैफिक रेसिपेंट है, यानी कि, अ, जो रेलवे का रेवेन्यू है वो करीब 36% तक इंक्रीज हुआ है और ये ज़्यादातर इंक्रीज हुआ है फ्राइट अर्निंग से, यानी कि जो सामान लेकर के रेलगाड़ियाँ जाती हैं जिसको हम मालगाड़ी बोलते हैं, ठीक है। और जो कैपिटल एक्सपेंडिचर है वो भी करीब 21% तक इंक्रीज हुआ है इस ईयर में, लास्ट ईयर के कंपैरिजन में अगर हम बात करें तो। अब कैपिटल एक्सपेंडिचर में ज़्यादातर न्यू असेट्स आए हैं या फिर कुछ जो डिप्लेटेड असेट्स थे जो बहुत ही बेकार हो चुके थे उनकी रिपेयरिंग या उनको रिप्लेस किया गया है। ऑपरेटिंग रेशियो लेकिन इसका बढ़ गया है। पहले जो ऑपरेटिंग रेशियो था वो 97 था, लेकिन अब जो ऑपरेटिंग रेशियो है 107 है। तो इसका मतलब आप सिंपल भाषा में ये समझिए कि अगर 100 रुपये रेलवे को कमाने हैं तो उसके लिए उसको 107 रुपये खर्च करने पड़ रहे हैं, यानी कि रेलवे लॉस में है। जितना उसका रेवेन्यू नहीं है उससे कहीं ज़्यादा उसके एक्सपेंडिचर हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखो डिफाइन भी किया है कि higher ratio indicate the lower ability to generate a surplus. जितना ज़्यादा हाई होगा उतना ही कम आप रेवेन्यू जनरेट कर पाओगे। तो 75% तक तो जो रेलवे का एक्सपेंस है वो स्टाफ कॉस्ट में चला जाता है, पेंशन है, उनके पेमेंट है, उन सब चीज़ों में। और एक इंपॉर्टेंट चीज़ जो हमें ध्यान देनी होगी कि जो पैसेंजर फेयर है, they are, these are cross subsidise. Cross subsidise का यहाँ पे क्या मतलब है कि जो रेलवे, अ, जो मतलब रेलवे की जो गाड़ियाँ हैं, पैसेंजर ट्रेन है, ये पैसेंजर ट्रेन प्रॉफिट में नहीं है, यानी कि ये अगर एक ट्रेन में जो खर्चा होता है और उससे जितना रेवेन्यू होता है वो कम है, रेवेन्यू कम है, उसमें एक्सपेंडिचर ज़्यादा है। तो इसमें क्या है, क्रॉस सब्सिडाइज कर रहे हो आप, कैसे जो आपको फ्राइट से फ़ायदा हो रहा है, है ना, उसका प्रॉफिट आप इसमें लगा रहे हो, इसमें जो लॉस हो रहा है, तो ये चीज़ है। तो अब इसमें रिकमेंडेशन क्या दिया है कैग ने? कैग ने सबसे पहले तो यही बोला है कि भाई जो कॉस्ट ऑफ पैसेंजर वाला ऑपरेशन है उसको आप सही कीजिए ना थोड़ा, क्यों थोड़ा सा रेंट फेयर बढ़ा दीजिए जिससे आपका लॉस तो नहीं होगा ज़्यादा। साथ ही साथ क्या है कि आपका फ्लाइट अच्छा काम कर रहा है तो उसकी, उसको और ज़्यादा डाइवर्सिफाई कीजिए जिससे आपको और ज़्यादा अर्निंग हो, ठीक है। और साथ ही साथ आप ये इंश्योर कीजिए कि जितने भी अनसैंक्शनड एक्सपेंडिचर है उनको प्रॉपरली रेगुलर, रेगुलेट किया जाए, उस तरीके के एक्सपेंडिचर ना हो अनसैंक्शनड, जिससे कि आपका खर्चा बच जाएगा। इसका जो हमारा थर्ड टॉपिक है ये है महारत्ना एंड नवरत्ना को लेकर के। तो देखिए जो सेंट्रल पब्लिक सेक्टर इंटरप्राइजेज होती हैं जिनको हम सीपीएससी बोलते हैं। तो इसमें एक ऑयल इंडिया है जो पहले नवरत्ना थी उसको महारत्न बनाया है, और एक ओएनजीसी विदेश है जो मिनी रत्ना थी उसको नवरत्ना का स्टेटस मिला है। अब ये सब चीज़ें क्या होती हैं समझते हैं। तो देखो जो सीपीएससी होती हैं मेजरली तीन से चार कैटेगरी, चार कैटेगरी में आती है, महारत्ना, नवरत्ना, मिनी रत्ना वन और मिनी रत्ना टू। और इनको जो देखा जाता है वो देखा जाता है डिपार्टमेंट ऑफ पब्लिक एंटरप्राइजेज, जो कि इसका नोडल डिपार्टमेंट है। अब कैसे किसी भी कंपनी को महारत्ना या नवरत्ना बोलेंगे देखेंगे। देखो सबसे पहले अगर महारत्ना किसी भी कंपनी को अगर बनना है तो उसके लिए इंपॉर्टेंट है कि वो नवरत्ना होनी चाहिए। सेम उसी प्रकार से अगर नवरत्ना बनना है तो वो मिनी रत्ना होनी चाहिए, और मिनी रत्ना बनना है तो फिर अब उससे नीचे कोई है नहीं, तो उसमें कुछ कंडीशंस हैं वो देखेंगे। महारत्ना के लिए इंडियन स्टॉक में लिस्टेड होनी चाहिए, ठीक है। एनुअल टर्नओवर जो है थ्री ईयर का पच्चीस हज़ार करोड़ तक होना चाहिए। आगे भी इसमें है देखेंगे। और इसमें क्या है, इसमें यह है कि उसकी जो रेटिंग है वो या तो एक्सीलेंट या वेरी गुड होनी चाहिए, थ्री मिलनी चाहिए आउट ऑफ, मतलब जो एक्सीलेंट और वेरी गुड है वो तीन साल, मतलब पाँच साल में तीन साल तो होनी ही चाहिए एटलीस्ट, ठीक है। अब मिनी रत्ना के लिए क्या कंडीशन है कि प्रॉफिट जो है लास्ट तीन ईयर में प्रॉफिट में होनी चाहिए, ठीक है। जो प्री टैक्स प्रॉफिट है वो थर्टी करोड़ होना चाहिए एक से तीन ईयर का, ओके। और भी बहुत सी चीज़ें हैं, जैसे अब महारत्ना में क्या है कि जो एनुअल वर्थ है आपकी वो तीन ईयर का पंद्रह सौ करोड़ होना चाहिए। एनुअल जो नेट नेट प्रॉफिट है थ्री ईयर का वो five hundred five thousand crore होना चाहिए, और आपका ग्लोबल लेवल पे भी प्रेजेंस होना चाहिए, ये इंपॉर्टेंट है महारत्ना होने के लिए, ठीक है। अब इन्होंने ये बताया था कि आपका जो परफॉर्मेंस है वो अच्छा होना चाहिए, ठीक है। साथ ही साथ जो मिनी रत्ना है वो कैटेगरी वन में देखी कि प्रॉफिट में होनी चाहिए लास्ट तीन ईयर में, यहाँ पे भी सेम है, लास्ट तीन ईयर में प्रॉफिट में होना चाहिए, पॉजिटिव नेटवर्थ होनी चाहिए और डिफॉल्ट नहीं होना चाहिए किस चीज़ में, लोन और रीपेमेंट को लेकर के, रीपेमेंट और लोन जो है उसका टाइम पे पेड होना चाहिए। और साथ ही साथ बजटरी रिपोर्ट में बजटरी जो सपोर्ट होता है उस पर डिपेंड नहीं होना चाहिए। ये नहीं होना चाहिए कि गवर्नमेंट जब उसको पैसा देगी तभी वो सर्वाइव कर पाएगी, ये कंडीशन नहीं होनी चाहिए, ओके। तो जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक है वो है reporting, report on onshoring Indian innovation to GIFT IFSC। ये इंपॉर्टेंट है, समझते हैं इसको। देखो अभी एक कमेटी बनाई गई है एक्सपर्ट की, जिसने अपनी रिपोर्ट सबमिट की है, बताया है onshoring of Indian innovation to GIFT IFSC।
देखो गिफ्ट, गिफ्ट आईएफएससी क्या है इसके बारे में भी हम आपको बताएंगे। ये फिलहाल आप इतना समझो कि ये गुजरात में है गिफ्ट आईएफएससी। अब ये आईएफएससी क्या है इसको हम आपको अभी बताते हैं। तो जो कमेटी ऑफ एक्सपर्ट है इसने कुछ पता किया है, कुछ समझा है कि क्यों जो है फ्लिपिंग हो रही है जो स्टार्टअप्स हैं। फ्लिपिंग का यहाँ पे मतलब है कि जो स्टार्टअप, कई स्टार्टअप ऐसे होते हैं जो इंडियन स्टार्टअप हैं लेकिन वो रजिस्टर्ड होते हैं ओवरसीज जुरिस्डिक्शन में, क्योंकि वहाँ से उन्हें बहुत सारे बेनिफिट मिलते हैं जो इंडिया में नहीं मिलते हैं, इसलिए वो अपने आप को इंडिया में रजिस्टर ही नहीं करते हैं। तो ये जो है प्रॉब्लम है, फ्लिपिंग इसको बोलते हैं। तो और साथ ही साथ इन्होंने क्या किया कि अंडरस्टैंड किया कि क्यों फ्लिपिंग हो रही है, और ये भी बताया है कि हम इसको कैसे अवॉइड कर सकते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले तो इन्होंने क्या बोला है कि जो स्टार्टअप हैं उनको हमें इनकरेज करना है, ठीक है, उनको रिटर्न बैक लाना है गिफ्ट सिटी में, गुजरात, जो कि गुजरात में है। अब ये सीओई कैसे बनाया गया है, तो ये बनाया गया है international financial service centre authority के द्वारा। अब देखो ये जो मैंने आपको बताया है यहाँ पे कि इनको हमें गिफ्ट सिटी में बाहर वापस लाना है, तो कैसे लाएंगे, तो ये क्या कर रहे हैं कि कुछ स्कीम्स लाएंगे, कुछ उनको बेनिफिट देंगे स्टार्टअप को, जिससे स्टार्टअप वापस रिवर्स आ जाए हमारे इंडिया में। अगर इंडिया का स्टेटस देखें तो इंडिया जो है तीसरा लार्जेस्ट स्टार्टअप इकोसिस्टम है इंडिया में, यूएसए और चाइना के बाद। ठीक है, अब स्टार्टअप क्या होता है, तो स्टार्टअप आप उसको बोल सकते हैं जिस जो 10 साल से कम, मतलब 10 साल के पीरियड से काम कर रहा हो, private company, private limited company या फिर लिमिटेड लाइबिलिटी पार्टनरशिप के तहत रजिस्टर्ड हो, और जो टर्नओवर है उसका किसी भी फाइनेंशियल ईयर में 100 करोड़ से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। अब ड्राइवर क्या है इसके, तो देखो हमारी जो इकोनॉमी है वो कंजम्पशन ड्रिवन ग्रोथ है हमारी, ठीक है, और हम जो है थर्ड लार्जेस्ट है परचेजिंग पावर, पावर पैरिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो हमारा जो जीडीपी है, जीडीपी में करीब 70% जीडीपी तो केवल कंजम्पशन की वजह से ही आता है। तो हमारे यहाँ मार्केट बहुत है, हमारे यहाँ डिमांड बहुत है चीज़ों की, और जहाँ पे डिमांड है वहाँ पे आप चीज़ें कर सकते हो आराम से, स्टार्टअप होने के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं। हाई क्वालिटी टेक टैलेंट हमारे पास मिल जाता है, ठीक है। अब ये रीज़न क्यों क्या है फ्लिपिंग के, फ्लिपिंग के इन्होंने रीज़न बताया है कि उनको क्या है आराम से फॉरेन कैपिटल मार्केट का एक्सेस मिल जाता है, अच्छा वैल्यूएशन मिल जाता है वहाँ पे इंडिया के कंपैरिजन में। इसका लेकिन इंडिया पे क्या इम्पैक्ट होता है, तो ब्रांड ड्रेन हो करते हैं लोग कि आप जो है फॉरेन कंट्री में आओ, उनको बुलाते हैं, ठीक है। इससे क्या साथ ही साथ क्या है कि इससे हमारा टैक्स रेवेन्यू लॉस होता है, ठीक है। और साथ ही साथ यहाँ से ये जा रहे हैं तो हमारे पास जो नई टेक्निक आ सकती थी, जैसे कोई स्टार्टअप अच्छा सक्सेस हो जाएगा तो नई टेक्निक आएगी, तो वो टेक्निक भी हमारे पास नहीं आ पाएगी। फिर यहाँ पे बात की कर रहे हैं कि क्या रिकमेंडेशन कैसे इनको सही कर सकते हैं। तो यहाँ पर रिकमेंडेशन यही दी गई है कि जो पेटेंट वगैरह होता है उसमें आप डिले मत कीजिए, कुछ आप एग्जेम्पशन दीजिए इन लोगों को कि जो जो आप कंडीशन लगा रहे हो ना कि आपको लिस्टिंग करना है गिफ्ट आईएफएससी में, तो उसमें थोड़ा सा एग्जेम्पशन दीजिए कि ज़रूरी नहीं है कि ऐसा ही करें। कुछ स्पेशल कोड्स बना सकते हो आप। कोर्ट वगैरह क्यों ज़रूरी है? क्योंकि देखो स्टार्टअप का अगर कोई डिस्प्यूट हुआ है तो उसको जल्दी से रिजॉल्व होना चाहिए। यहाँ पे अब अगर आप बात करें जो आईएफएससी की हम बात कर रहे हैं, तो ये एक इंटरनेशनल फाइनेंशियल सेक्टर मतलब सेक्टर टाइप का होता है, मतलब एक पर्टिकुलर एरिया में ऐसी सुविधा की जाती है कि ज़्यादा से ज़्यादा कंपनियाँ वहाँ पे काम करें, उसको हम आईएफएससी बोलते हैं। और इसका नाम गिफ्ट आईएफएससी है जो कि गुजरात में है। जैसे कि सिंगापुर वगैरह में ऐसे ही होता है जहाँ पे आपके टैक्सेस कम रहते हैं इनिशियल स्टेज में, तो ऐसी सारी फैसिलिटी वहाँ पे रहती हैं। तो इंडिया ने भी वैसा बनाया है गिफ्ट आईएफएससी, और इंडिया चाहती है कि ज़्यादा से ज़्यादा कंपनी वहाँ पे आए। Rate hike to curb inflation. अब इन्फ्लेशन चूंकि बढ़ रहा है तो रेट हाइक कर सकते हैं, लेकिन फाइनेंस मिनिस्ट्री ने क्या बोला है कि देखो रेट हाइक इज करोगे आप तो वो सही तरीका नहीं है इन्फ्लेशन को कर्व करने का। इन्फ्लेशन टारगेटिंग की अगर हम बात करें तो इन्फ्लेशन जो है ब्रॉड डाउन लाना आरबीआई का काम है। आरबीआई को उसको एक टारगेटेड लेवल पे लाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और जनरली जब हम इन्फ्लेशन को टारगेट करते हैं बाई आरबीआई, तो आरबीआई दो तरीका अपनाता है, या तो इंटरेस्ट रेट बढ़ाएगा या इंटरेस्ट रेट घटाएगा। ठीक है, तो अगर इंटरेस्ट रेट उसने इंक्रीज किए तो उससे क्या है, इन्फ्लेशन डाउन हो जाएगा, और इंटरेस्ट रेट अगर डिक्रीज किए तो इन्फ्लेशन बढ़ जाएगा। ये तो सिंपल सी बात है। तो आरबीआई के जनरली टारगेट होता है कि इन्फ्लेशन टू टू सिक्स की रेंज में रहे, लेकिन रिटेल इन्फ्लेशन रिसेंटली 7.4 था, तो इसलिए आरबीआई ने क्या किया कि अपनी जो मॉनेटरी पॉलिसी उनको और टाइट करने की बात की। अगर इसको हम ये और भी ज़्यादा टाइट करेगा तो उससे क्या होगा कि जीडीपी डाउन होने लगेगी, लोग इंटरेस्ट नहीं लेंगे, मतलब ग्रोथ एक हिसाब से रुक जाएगी और अनएम्प्लॉयमेंट भी इंक्रीज हो सकता है। अब रीजन क्यों है कि आरबीआई क्यों नहीं इसको इन्फ्लेशन को अपनी एक रेंज में, जो इसकी रेंज डिफाइन की गई है फोर टू सिक्स परसेंट के बीच में, क्यों कंट्रोल नहीं कर पा रहा है? तो आरबीआई ऐसा बोलता है कि देखो कई बार क्या है, सप्लाई और डिमांड गैप आ जाता है, मिसमैच आ जाता है, जो कि मॉनेटरी पॉलिसी के आउटसाइड है। अगर कहीं पे कोई क्रॉप फेलियर हो गया और उसकी वजह से पर्टिकुलर किसी प्रोडक्ट का रेट हाइक हो गया तो उसमें आरबीआई क्या करेगा, आरबीआई इंटरेस्ट रेट बढ़ा भी देगा तो भी उसका कोई बेनिफिट नहीं मिलेगा, ठीक है, और उससे कोई रेजोल्यूशन नहीं आएगा। इसके बाद कई बार कुछ डोमेस्टिक फैक्टर भी होते हैं, जैसे कि अभी ये वाइट फ्लाई डिजीज चल रही है, अनइवन मानसून होते हैं, ठीक है, तो ये भी जो है बड़ा प्रॉब्लम करते हैं और इसकी वजह से भी जो है रेट में फ्लक्चुएशन होते रहते हैं और इन्फ्लेशन जो है बढ़ जाता है। इसके बाद जो है कई बार सप्लाई शॉक भी आते हैं। अब जैसे जियोपॉलिटिकल अनसर्टेनिटी है, ठीक है, जैसे यूक्रेन वॉर हो गया, ठीक है, तो उसकी वजह से फ्यूलिंग वगैरह के रेट बढ़ गए हैं, क्रूड ऑयल के रेट बढ़ गए हैं, ठीक है, ट्रांसपोर्ट के रेट बढ़ गए हैं, तो उसकी वजह से ही महंगाई देखने को मिलती है। तो इसमें आप क्या चाहिए कि इन दिस सिचुएशन अगर आप देखो तो गवर्नमेंट ही फिजिकल मेजर्स लेकर के इसको सही कर सकती है, आरबीआई इसको सही नहीं कर सकती है। आरबीआई अगर सही करेगा तो इंटरेस्ट रेट और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा, उससे जीडीपी में प्रॉब्लम आ सकता है। ठीक है, जैसे कि एग्जाम्पल, जैसे अभी इंक्रीज सप्लाई, जैसे टोमेटो वगैरह का रेट बढ़ गया था, तो गवर्नमेंट क्या कर सकता था कि उनकी सप्लाई इंक्रीज कर सकता था या फिर उनको सब्सिडाइज रेट पे बेच सकता था। ठीक है, या जैसे अब मान लो पेट्रोल डीजल का प्रॉब्लम आता है तो टैक्स को आप कम कर दीजिए। तो इस तरीके से अगर आप काम करोगे तो कंट्रोल हो जाएगा इन्फ्लेशन। ठीक है, अब बात करते हैं गोल्डीलॉक सिनेरियो की। गोल्डीलॉक सिनेरियो क्या होता है, देखो नाम से ही पता चल रहा है, लॉक, यानी कि कुछ लॉक वाली सिचुएशन है। तो ये बिल्कुल आइडियल सिचुएशन है। कैसी आइडियल सिचुएशन? जहाँ पे स्टेडी ग्रोथ होती है, मतलब कि ग्रोथ तो है बट बहुत अच्छे से नहीं है, है ना। तो यही प्रॉब्लम है कि अच्छे से ग्रोथ होनी चाहिए जो कि अच्छे से नहीं है। ओके, तो इसमें क्या होता है कि इकोनॉमिक ग्रोथ ना तो बहुत ज़्यादा हाई है और ना ही बहुत ज़्यादा लो है, उसकी वजह से ना तो इन्फ्लेशन है इकोनॉमी और ना ही स्लो डाउन है, लेकिन अच्छा नहीं है कंडीशन। अब इसके, इसमें क्या फीचर्स होते हैं, एक तो क्या होता है कि अनएम्प्लॉयमेंट कम होता है, स्टेडी ग्रोथ है, और जो रिटेल इन्फ्लेशन है ये भी बहुत कम होता है और इंटरेस्ट रेट भी बहुत कम होते हैं। ठीक है, तो इसके ये जो है प्रॉब्लम्स होती हैं। तो ये जो है टेम्परेरी इन नेचर में होता है, आगे जाके सही भी हो सकता है, मतलब बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम वाली सिचुएशन नहीं है, लेकिन हाँ कंटिन्यू रहा तो प्रॉब्लम ज़्यादा है। अब बात करेंगे उद्गम, यानी कि unclaimed deposits gateway to access information portal, ये आरबीआई ने लॉन्च किया है। एक सेंट्रलाइज वेब पोर्टल है उद्गम। अब इसमें क्या होने वाला है, तो देखिए बैंक के जो भी कस्टमर हैं वो अपना अनक्लेम्ड डिपॉजिट जो भी उनका रहा हो किसी भी बैंक में, मल्टीपल बैंक में, आपको एक जगह पे मिलेगा। अब ये अनक्लेम्ड डिपॉजिट क्या है, तो देखिए मान लो कोई आपका सेविंग अकाउंट रहा है, बैंक अकाउंट रहा है, जिसको आपने पिछले आठ दस साल से उसमें कुछ किया ही नहीं, कोई ट्रांजेक्शन नहीं किया, तो आप उसमें जो भी बैलेंस है उसको आप क्लेम कर सकते हो। या फिर आपका कोई टर्म डिपॉजिट है जिसकी जो मैच्योर हो चुका है लेकिन अभी तक आपने क्लेम नहीं किया, तो वो भी आप क्लेम कर सकते हो। इससे क्या होगा कि फाइनेंशियल इंक्लूसिविटी इंक्रीज होगी। ओके, अब जो नेक्स्ट है वो है revise timeline for initial public offering. अब ये क्या चीज़ है भाई, सेबी ने इसको हाफ कर दिया, पहले ये छः दिन था, अब तीन दिन कर दिया है। तो आईपीओ क्या होता है कि SECURITY का सेलिंग होता है, ये पब्लिक को प्राइवेट, मतलब प्राइवेट नहीं, इट्स अ प्राइमरी मार्केट में।
ये जो है कंपनियों के लिए सबसे बड़ा सोर्स होता है फंड का। यहाँ पे क्या है, एज ऑफ डूइंग बिजनेस हो जाता, को, कोई इन्हेंसमेंट मिल जाता है अगर इशूअर के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए। और इन्वेस्टर को यहाँ से क्या फ़ायदा होगा कि उसको कैपिटल जल्दी मिल जाएगी। अब देखो टी प्लस सिक्स था पहले, यानी कि आज आपने कुछ खरीदा तो वो पाँच से छः दिन में, छः दिन में आपका सेटलमेंट होगा। लेकिन अब टी प्लस थ्री कर दिया, यानी कि आज आपने कुछ खरीदा आईपीओ या बेचा तो वो तीन दिन में ही सेटल हो जाएगा। अब बात करते हैं फेयर एंड रिम्यूनरेटिव प्राइस यानी कि एफ आर पी, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है, एफ आर पी में गवर्नमेंट ने अभी नोटिफाई किया है कि जो पेमेंट है फार्मर को वो ज़्यादा दिया जाएगा as compare to the centre fair and remunerative price. अब ऐसा क्यों, मतलब ये 2015-16 के पहले किया जाता था क्योंकि वो बिजनेस को एक्सपेंड करना चाहते थे। तो इन्होंने क्या किया था कि जो सेक्शन 55 है इनकम टैक्स एक्ट का, उसमें इन्होंने क्या किया कि ये एक्सपेक्ट कर रहे थे कि जो मिल ऑनर हैं उनको रिलीफ मिल जाएगा करीब दस हज़ार करोड़ का। अब क्या ये काम किया नहीं किया देखते हैं, लेकिन अभी तक ये मॉडल कंटिन्यू ही है कि आपको ये कंटिन्यू करना है। अब देखो एफ आर पी क्या होता है, ये मिनिमम प्राइस है जो मिल ओनर को फार्मर को देना ही पड़ेगा। और ये जो है शुगर कैन ऑर्डर आया था 1966 में, उसके तहत ये काम करता है और ये लाया गया था एसेंशियल कमोडिटी एक्ट 1955। देखो यहाँ पे अंतर है, चूंकि ये एसेंशियल कमोडिटी एक्ट की बात कर रहा है जो कि 1955 में आया था, और उस एक्ट के तहत एक ऑर्डर आया था और उस ऑर्डर के तहत ये बताया गया था कि एफआरपी आपको देना ही पड़ेगा, ठीक है। और ये किसके द्वारा अनाउंस तो किया गया था, लेकिन रिकमेंडेशन किसने दी थी, तो commission for agriculture cost and price यानी कि सी ए सी सी ने इसको परमिशन दी थी। और किस बेसिस पे दी थी, कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन के बेसिस पे। यहाँ पे जो कोऑपरेटिव फैक्ट्रीज हैं वो फार्मर को पे करती हैं सेंटर के एफआरपी से ज़्यादा। क्यों? क्योंकि स्टेट एडवाइजरी प्राइस पे वो पे करती हैं जो कि एफआरपी से कहीं ज़्यादा होता है, और फार्मर यूनियन की डिमांड भी रहती है कि आपको पे करना ही है। अब क्या इशू है एफआरपी में, तो एफआरपी में सबसे पहला इशू है कि जो शुगर कैन कंट्रोल ऑर्डर है उसमें मिल ऑनर को ये मैंडेट है कि आपको चौदह दिन के अंदर पेमेंट करना ही करना है। अगर आप ऐसा नहीं कर पाते तो आपको पंद्रह परसेंट इंटरेस्ट के साथ पे करना पड़ेगा, एनुअल इंटरेस्ट के साथ। इसका जो शुगर कमीशन है उसको ये पावर है कि अगर जो जो मिल ऑनर अच्छा नहीं है तो वो उसकी प्रॉपर्टी को सील कर सकता है, उसको अटैच कर सकता है, ठीक है। मिल के पास कोई ऑप्शन नहीं है कि वो बोल सके या डिसाइड कर सके एफआरपी। एफआरपी जो है वो गवर्नमेंट के द्वारा नहीं, मतलब गवर्नमेंट ने जो भी उसके लिए व्यवस्था बनाई है उसके तहत होगा, लेकिन जो है मिल ऑनर का कोई उसमें कंट्रीब्यूशन नहीं है।
अब बात करते हैं ऑनलाइन रेगुलेशन की। तो ऑनलाइन रेगुलेशन मतलब एडवर्टाइजमेंट के रेगुलेशन को कैसे देखा जाए, तो देखो यूनियन कैबिनेट ने असाइन किया है काम किसको, आईबी को, यानी कि ministry of information and broadcasting को, जो एक एडमिनिस्ट्रेटिव अथॉरिटी होगी जो रेगुलेट करेगी ऑनलाइन एडवर्टाइजमेंट को। तो इसके लिए इन्होंने क्या किया है कि अमेंडमेंट लाए हैं, ये किसमें लाए हैं, अलोकेशन ऑफ बिजनेस रूल्स 1961। तो मिनिस्ट्री ऑफ आईबी इससे पहले भी जो एड्स वगैरह आते थे बैटिंग और गैम्बलिंग को लेकर के उसको देख रहा था, लेकिन, लेकिन, लेकिन जो ऑनलाइन एडवर्टाइजमेंट थे उसको देखा जाता था माइटी के द्वारा, लेकिन अब ये काम आईबी को दे दिया है। अमृत भारत स्टेशन स्कीम, अब ये क्या चीज़ है भाई, तो देखो हमारे प्राइम मिनिस्टर जी ने फाउंडेशन स्टोन रखा है इसको लेकर के कि हम रीडेवलपमेंट करेंगे 508 रेलवे स्टेशन को under the Amrit Bharat station scheme. अब ये क्या चीज़ है कि हम इसमें रीडेवलपमेंट करेंगे स्टेशन को नेशन वाइड, उनको जो है state of art public transport, अ, जो है फैसिलिटी प्रोवाइड करेंगे और साथ ही साथ वर्ल्ड क्लास अम्यूनिटी यहाँ पे लाएँगे कि लोगों को अच्छी अच्छी सुविधाएँ मिल सकें, लोग जो है बढ़िया एंजॉय कर सकें प्लेटफॉर्म पर जा कर के। अब इसके लिए इन्होंने एक मास्टर प्लान बनाया है जो लॉन्ग टर्म के लिए है और इसका जो इम्प्लीमेंटेशन है वो होगा एज पर स्टेशन की नीड। स्टेशन की नीड क्या है उसके अकॉर्डिंग जो है इसको एग्जीक्यूट किया जाएगा। स्टेशन को ये चाहते हैं कि एज अ सिटी सेंटर बनाया जाए, सिटी के सेंटर में बनाया जाए और एक इस तरीके से डिजाइन किया जाए कि लोग अट्रैक्ट हों वहाँ पे, वो एक सिटी ऑफ सेंटर कहा जाए कि सेंटर सिटी का एक बढ़िया सेंटर है जहाँ पे आपको मिलेगा रेलवे स्टेशन। ठीक है, तो इसमें जैसे इन्होंने कहा है कि जो भी हम रेलवे स्टेशन पे बिल्डिंग डिज़ाइन करते हैं तो वो इंस्पायर होनी चाहिए लोकल, वहाँ का कल्चर कैसा है, हेरिटेज कैसा है, वहाँ का आर्किटेक्चर कैसा है, उन बेसिस पे। अब इंडियन रेलवे ने क्या किया है मॉडर्नाइजेशन करने के लिए खुद को, तो सबसे पहले उन्होंने ट्रेनों को मॉडर्नाइजेशन किया है। जैसे कि इन्होंने वंदे भारत ट्रेन लाई है, स्टार स्मार्ट कोच लाए हैं, उसमें फ्लाइट ट्रेनों की स्पीड को बढ़ाया है, फिर सिग्नलिंग और सेफ्टी को लेकर के काफ़ी काम किए हैं, R I T S, L H B, ये सब मतलब एक हिसाब के, अ, सेंसर टाइप के होते हैं जो बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं, जैसे कि स्पेशली कवच। अभी आपने देखा होगा कि बालासोर जो है उड़ीसा के, वहाँ पे एक इंसिडेंट हुआ था। अगर वहाँ पे कवच सिस्टम होता तो ये इंसिडेंस नहीं होता। कवच जो है बहुत ही अच्छा सिस्टम है और इसमें इसकी एक्यूरेसी ऐसी है कि आप ये मानो कि टेन थाउजेंड टाइम्स में एक आध बार एक्सीडेंट हो सकता है। ठीक है, इसके बाद इन्होंने क्लाइमेट से लड़ने के लिए भी काफ़ी काम किया है, जैसे कि डेडिकेटेड फ्लाइट कॉरिडोर लाया है, नेट जीरो एंटिटी की बात कर रहे हैं टू थाउजेंड थर्टी तक, और भी बहुत सी चीज़ें की हैं कि जैसे अनमैंड जितनी भी क्रॉसिंग थी उनको हटा दिया है, वाईफाई सर्विस लगाई है स्टेशंस पे, one station one product scheme पे काम कर रहे हैं।
ओके, अब जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक है वो स्टॉल्ड हाउसिंग प्रोजेक्ट। ठीक है, तो स्टॉल्ड हाउसिंग प्रोजेक्ट जो है लाया गया है किसके द्वारा, इस ये जो प्रोजेक्ट है इस पर एक कमेटी बनाई गई थी और उस कमेटी ने रिपोर्ट दी है किसको, एम ओ एच यू ए यानी कि ministry of housing and urban affair को। अब ये जो कमेटी बनाई गई थी, ये कमेटी के, किसके रिकमेंडेशन पे बनाई गई थी, तो रिकमेंडेशन पे बनाई गई थी सेंट्रल एडवाइजरी काउंसिल। अब सेंट्रल एडवाइजरी काउंसिल बनी होती है रेरा के अंदर, यानी कि रेरा एक्ट था उसमें इसका प्रोविजन है सी एस ई का, जिसको चेयर्ड किया जाता है ministry of housing and urban affair के द्वारा। अब इसकी की हाईलाइट ये है कि 4.12 लाख हाउसिंग यूनिट जो है स्टॉल्ड पड़े हुए हैं, जिनकी टोटल कीमत 4.8 लाख करोड़ है। और यहाँ पे क्या है, फाइनेंशियल वाइबिलिटी का प्रॉब्लम आ रहा है। क्यों? क्योंकि प्रोजेक्ट स्टॉल्ड हो चुके हैं तो उसमें कॉस्ट ओवररन हो रहा है और यही सबसे बड़ी प्रॉब्लम है। और रिकमेंडेशन उन्होंने क्या दिया है कि आपको जो भी डेवलपर हैं या उनकी अकाउंटेबिलिटी हमें फिक्स करनी है, चाहे वो डेवलपर हो, फाइनेंसर हो या कोई भी है, तो उसकी हमें अकाउंटेबिलिटी फिक्स करनी है, इसीलिए उसको रेरा के अंदर रजिस्ट्रेशन कराना पड़ेगा। आप क्योंकि होम बायर कोई खरीदेगा तो अगर कल के दिन कुछ इशू होता है तो who will responsible for that, तो इसीलिए इनका रजिस्ट्रेशन होना बहुत बहुत ज़रूरी है। फिर रिहेबिलिटेशन पैसेज, पैकेज हम ला सकते हैं। इसमें क्या होगा कि स्टेट गवर्नमेंट इंस्टॉल प्रोजेक्ट को पूरा करा सकती है और जो लोग उन्हें लगता है कि इनको रिहेबिलिटाइज करना है वहाँ पे रिहेबिलिटाइज कर सकते हैं। इंस्टॉल्ड प्रोजेक्ट, इंस्टॉल्ड प्रोजेक्ट को जो है फाइनेंस किया जाएगा under the special window and affordable and mid income housing fund के द्वारा। ये फंड है जो इस तरीके के प्रोजेक्ट के लिए फाइनेंस करता है। जस्ट अ सेकेंड, ओके। इसका जितने भी इसमें स्टेक होल्डर हैं उनको हेयर कट लेना पड़ेगा, यानी कि जितना भी एक्चुअली उनका रेट है उससे कम उन्हें लेना पड़ेगा, क्योंकि थोड़ा सा सेफ्टी पर्पज के लिए कि थोड़ा उनके पास भी होना चाहिए। ठीक है, इसके बाद जो है अगर इससे इंटरनल रिटर्न अच्छे मिलते हैं तो यहाँ पे फंडिंग बहुत ज़्यादा आएगी और इसीलिए हमें इस पर काम करना चाहिए। और इसमें जुडिशियल इंटरवेंशन भी होना चाहिए, जैसे कि इंसॉल्वेंसी एंड बैंक्रप्सी कोर्ट, जैसे कि अगर मान लो कुछ लास्ट रिसोर्ट में देखना चाहिए कि जब जो बिल्डिंग का डेवलपर है, ठीक है, उसने जो काम किया है वो बोल रहा है कि नहीं नहीं अब सब हमारे पास कुछ है ही नहीं, अब ये बिल्डिंग्स जो है लैप्स हो जाएंगी, पूरा कप, अ, मतलब कंप्लीट प्रोजेक्ट नहीं होगा, या अपने आप को बोल रहा है कि नहीं अब हमसे देने नहीं होगा जो भी इसके ड्यूज़ है, तो उस केस में हम बैंक्रप्सी ला सकते हैं और इसको, इससे जो है अच्छा रिटर्न ले सकते हैं। अब जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक है वो है India smart city award contest. अभी ये इंडिया का स्मार्ट सिटी अवार्ड कंटेस्ट रखा गया है, ये ऑर्गेनाइज किया गया है स्मार्ट सिटी मिशन के द्वारा, जो कि ministry of housing and urban affair के अंदर आती है। इसमें रिकॉग्नाइज किया जाएगा और रिवॉर्ड किया जाएगा सिटीज़ को, प्रोजेक्ट्स को, इनोवेशन आइडियाज़ को, और साथ ही साथ जो है प्रमोट किया जाएगा सस्टेनेबल डेवलपमेंट 100 सिटीज़ में। यहाँ पे जो टॉप 3 स्मार्ट सिटी हैं वो हैं इंदौर, सूरत एंड आगरा।
मध्य प्रदेश, तमिलनाडु एंड राजस्थान जो है बेटर स्टेट हैं और चंडीगढ़ जो है यूनिट यूनियन टेरिटरी में आती है, जो कि टॉप पे है, काफ़ी अच्छा काम चल रहा है उस पर। अब बात कर लेते हैं इंश्योरेंस श्योरिटी बॉन्ड। अब ये क्या चीज़ होती है, तो देखिए इसमें सिंपल सी बात समझिए आप, आप ए बी और सी तीन लोग हैं, तो मैं हूँ किसी मान लो एल आई सी कंपनी से, ठीक है, आप हो बी से बैंक वाले, ठीक है, और ये है कस्टमर। तो कस्टमर चाहता है कि हमें कुछ लोन लेना है, तो वो क्या करेगा, बैंक को जैसे हम लोग क्या करते हैं कि कुछ आ, कुछ रखते हैं, कोलेटरल रखते हैं, तो कोलेटरल की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे हम क्या करेंगे कि ये लाइफ इंश्योरेंस वाले से SECURITY दिला देंगे। अगर हमने SECURITY दिला दी तो बैंक को कोई दिक्कत नहीं आएगी, कल के दिन कुछ प्रॉब्लम होगा तो बैंक तो बोलेगा भाई आपने दिया था SECURITY, आप लाइए, है ना। तो ये जो है इसको बोलते हैं इंश्योरेंस श्योरिटी बॉन्ड। तो इसमें तीन लोग होते हैं, फर्स्ट पार्टी, सेकंड पार्टी और थर्ड पार्टी, ठीक है। तो इंश्योरेंस SECURITY इसीलिए लाया जाता है जिससे कि जो बैंक की गारंटी होती है उसको रिप्लेस किया जा सके, और ये insurance regulatory and development authority के द्वारा लाया गया था अप्रैल 2022 में। ओके ओके, तो अब हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक है वो है रेल सी रेल, यानी कि आर एस आर ट्रांसपोर्टेशन। इसको समझेंगे तो मिनिस्ट्री ऑफ कोल ने अभी जो है आर एस आर को प्रमोट किया है। आर एस आर क्या है? मल्टी मॉडल ट्रांसपोर्ट सिस्टम है जो कोल को एंड यूजर तक ट्रांसपोर्ट करता है। अब देखो यहाँ पे जो कोल प्रोडक्शन का टारगेट है वो हमारा डबल होने वाला है नेक्स्ट सेवन ईयर में, ऐसा हमारे गवर्नमेंट का टारगेट है। अब कोल ट्रांसपोर्ट में सबसे बड़ा इशू आता है कि हैंडलिंग कैपेसिटी अच्छी नहीं है, इम्प्रॉपर लोडिंग और अनलोडिंग है इंफ्रास्ट्रक्चर की, और रोड वगैरह का बहुत ज़्यादा कंजेशन है, स्पेशली रेल नेटवर्क का भी। तो आर एस आर यही काम करने वाला है कि जो रेल रूट है उनको डीकंजेस्ट करने वाला है, जो कंजेस्ट है उनको डीकंजेस्ट करने वाला है, लॉजिस्टिक कॉस्ट कम करने वाला है और रेजिलिएंट और इफिशिएंट कोल सप्लाई करवाने वाला है, और साथ ही साथ चाहता है कि इतना सब होने के बावजूद भी कार्बन फुटप्रिंट बहुत कम हो। इंडिया में अगर हम बात करें कोल की, तो इंडिया जो है, इंडिया में कोल रिजर्व करीब इतना है, three lakh sixty one thousand four hundred eleven million ton, ठीक है, जो ज़्यादातर पाया जाता है उड़ीसा, झारखंड और छत्तीसगढ़ में। ओके ओके, तो अब जो नेक्स्ट टॉपिक है वो है मेरा बिल मेरा अधिकार स्कीम। अब ये भाई क्या चीज़ है, तो सीबीआईसी ने लाया है, यानी कि central board of indirect tax and custom जो है, एक इन्होंने बोला है कि ये इनवॉइस इंसेंटिव स्कीम है, मेरा बिल मेरा अधिकार। अब इसका ऑब्जेक्टिव क्या है कि देखिए आपको जो है कल्चरल और बिहेवियरल चेंज लाना पड़ेगा पब्लिक प्लेस में, क्योंकि आपको पूछना है बिल, क्योंकि आपका राइट भी है और आपका इंटाइटल भी है, हर दुकानदार को आपको बिल देना चाहिए और उसको देना पड़ेगा। अब इसमें क्या होगा कि आपके पास अगर कोई बिल है तो उस पर आपको प्राइस मिल सकती है। ये प्राइस दस हज़ार से लेकर के एक करोड़ तक हो सकती है, लेकिन उसके लिए आपको जीएसटी इनवॉइस अपलोड करने हो।
तो यहाँ पे क्या है कि जो बिजनेस टू बिजनेस इनवॉइस है वो आराम से, ए, मतलब बिजनेस टू बिजनेस, जैसे आपने मान लो कुछ खरीदा है, बिजनेस टू बिजनेस नहीं, बिजनेस टू कंज्यूमर से आपने, मतलब कंज्यूमर हो आप, आपने कुछ बिजनेस से खरीदा है, आपके पास उसका बिल है, आप लगा सकते हो, आप इस स्कीम के लिए एलिजिबल हो। लेकिन मिनिमम वैल्यू जो इनवॉइस की है वो दो सौ रुपये होनी चाहिए, मैक्सिमम कितनी भी हो सकती है। एक जस्ट अ सेकेंड, लास्ट, हाँ ओके। अभी जो बात कर रहे हैं वो है high price day ahead market and surplus power portal. अब ये क्या चीज़ है भाई, तो ये जो है लॉन्च किया है मिनिस्ट्री ऑफ पावर ने, जिससे कि, अ, इंश्योर हो सके ग्रेटर अवेलेबिलिटी ऑफ पावर, वो भी कब, पीक डिमांड सीजन में, क्योंकि पीक डिमांड सीजन में ही सबसे बड़ा प्रॉब्लम रहता है और उसी समय अगर हम, अ, एक इंश्योर कर लें सप्लाई तो हमारे लिए बेटर हो जाएगा। अब ये कैसे काम होगा, तो इन्होंने कहा है कि जितनी भी पावर डिस्ट्रीब्यूशन कंपनियां हैं ये इंडिकेट करेंगी उनकी सरप्लस पावर। अब इससे क्या हो जाएगा कि जितनी भी डिस्कॉम कंपनियां हैं जिनको पावर की ज़रूरत है वो पावर एक दूसरे से ले लेंगी सरप्लस वाले से, और ये पूरा प्रोग्राम बढ़िया से काम करने लगेगा। नमो वन एट जीरो लोटस, तो लोटस की एक नई वैरायटी मिली है जिसका नाम रखा है नमो वन जीरो एट। तो ये सी एस आई आर जो है उसने इसको national botanical, अ, रिसर्च इंस्टीट्यूशन लखनऊ में, अ, इसकी बात की है। और ये किस, क्यों बात की है, क्योंकि एक इनिशिएटिव चल रहा है one week one lab initiative, उसके अंतर्गत इसने बात की है। अब उसके अंतर्गत क्या होता है कि जितने भी लैब हैं उनको शोकेस करना पड़ेगा उनकी history and scientific achievement for a week, ठीक है। साथ ही साथ इसमें क्या होता है कि ये जो लोटस है, ये जो लोटस है ये मणिपुर में देखा गया था बहुत टाइम पहले, और ये यूनिक है, मतलब केवल यही एक वैरायटी है जो इंडिया में पाई जाती है और जिसका जेनोम सीक्वेंस भी है। ओके, हमारा लास्ट टॉपिक है भगवा, इस न्यूज इन शॉर्ट्स में लास्ट टॉपिक है हमारा भगवा पोलेग्रेनेट। तो ये क्या चीज़ है, तो एपेडा ने जो है इसके एक्सपोर्ट के लिए पहला शिपमेंट ट्रायल के लिए भेज दिया है यूएसए, ठीक है। अब इसमें क्या चीज़ होती है भाई, भगवा ये जो है सेफ्रॉन कलर्ड, अ, पोमेग्रेनेट होता है। तो ये क्या है, हाई एंटीऑक्सीडेंट कंटेंट होता है, इसमें सुपर फ्रूट करेक्टरिस्टिक देखने को मिलते हैं, ज़्यादातर सोलापुर महाराष्ट्र में होता है। अब एपेडा क्या है, तो एपेडा एक स्टैट्यूटरी बॉडी है जिसको agriculture and processed food product export development authority के नाम से भी जाना जाता है। एक स्टैट्यूटरी बॉडी है जो एपेडा एक्ट 1985 के अंतर्गत बनाई गई थी, ठीक है। अब एक्सपोर्ट से लेकर के या ट्रेड प्रमोशन से लेकर के ये बॉडी बहुत ही एपेक्स है। इसके बाद नेशनल प्लांट प्रोटेक्शन ऑर्गेनाइजेशन जिसका नाम एन पी पी ओ है। अब ये क्या करेगा, ये रिस्पॉन्सिबल रहता है फाइटो सैनिटरी रिस्पॉन्सिबिलिटी के लिए अगर कोई भी एग्रो कमोडिटी हमें एक्सपोर्ट करना है। ओके गाइज, तो हमारी जो न्यूज़ इन शॉर्ट्स है ये ख़त्म हो गई। अगेन आपसे रिक्वेस्ट है कि आपको जो भी वीडियो के बारे में जो भी आपका राय है, जो भी आपको लगा, आप कमेंट ज़रूर कीजिए, जिससे इस सीरीज़ को और भी बेटर बनाया जा सके। ओके, तो अब हम डिस्कस, तो अब हम डिस्कस करते हैं SECURITY. जो नेक्स्ट टॉपिक है इसमें हम डिस्कस करने वाले हैं SECURITY के बारे में। ओके, तो SECURITY में सबसे पहला जो हमारा टॉपिक है वो है डीआरडीओ से लेकर के। ओके, डीआरडीओ यानी कि defence research and development organisation, India में डिफेंस को लेकर के ये बहुत बड़ा ऑर्गेनाइजेशन है और इसमें अभी रिफॉर्म की बात चल रही है। क्यों रिफॉर्म लाना चाहते हैं तो इसके बारे में बात करते हैं। तो अभी मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने क्या बोला है कि जो नाइन मेंबर की एक कमेटी बनाई है जिसको हेड कर रहे हैं प्रोफेशनल विजय राघवन, इन्होंने कहा है कि हमें ज़रूरत है रिव्यू करने की डीआरडीओ के फंक्शनिंग को और कुछ सजेशन देने की ज़रूरत है कि जिससे इसको रीस्ट्रक्चरिंग किया जाए और इसको जो है इसके रोल को रीडिफाइन किया जाए। अब ऐसा क्यों ज़रूरी है, क्यों इसके रोल को रीडिफाइन करने की ज़रूरत है, क्यों इसको रीस्ट्रक्चरिंग करने की ज़रूरत है, तो इसके रीज़न को समझेंगे इस टॉपिक में। उसके बाद बात ये आती है कि क्यों ज़रूरत है रिफॉर्म। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि रिफॉर्म यहाँ पे ज़रूरत है, क्यों? क्योंकि अभी क्या हुआ है, रिसेंटली डीआरडीओ ने कुछ डीआरडीओ को कुछ प्रोजेक्ट दिए गए थे, कुछ मिशन मोड प्रोजेक्ट दिए गए थे जिनको डीआरडीओ ऑन टाइम जो है कंप्लीट नहीं कर पाया। अब अगर कोई भी प्रोजेक्ट ऑन टाइम कंप्लीट नहीं होता है तो उससे बहुत सारे इशू होते हैं, जैसे कि सबसे पहले तो एक तो टाइम आपका लैप्स हो गया और दूसरी बात कॉस्ट। अब कॉस्ट कैसे बढ़ जाता है, जैसे मान लो फॉर एग्जांपल आप घर का ही छोटा सा काम करवाते हैं कोई और वो पेंडिंग पड़ा रहता है, तो उसमें मान लीजिए जो भी मटेरियल आपने रेंट बेसिस पे लिया हुआ है तो उसका रेंट तो आपका जाता ही है, और अनफॉर्चुनेटली इन्फ्लेशन आ गया बीच में या कुछ भी आ गया तो उसकी वजह से चीज़ें और भी कॉस्टली हो जाती हैं। तो ये सब रीज़न की वजह से आपका कॉस्ट तो बढ़ता ही है, साथ ही साथ जो जिस टाइम पे हमें चाहिए था वो भी उस टाइम पे मिल नहीं पाता। और डीआरडीओ एक डिफेंस का ऑर्गेनाइजेशन है तो इसमें इस तरीके का डिले अच्छी बात नहीं है, क्योंकि कभी इमरजेंसी में अगर इस तरीके का डिले हुआ तो ये इंडिया के लिए बहुत बड़ा प्रॉब्लम होगा, है ना। तो इसीलिए ऐसी चीज़ों में हमें रिफॉर्म रिव्यू करते रहना चाहिए टाइम टू टाइम, जिससे कि ये ऑर्गेनाइजेशन बहुत अच्छे से वर्क कर सके। अब हम इसमें क्या करने वाले हैं, तो हम चाहते हैं कि जिसमें जो भी जैसे एडमिनिस्ट्रेटिव चीज़ें हैं या पर्सनल को लेकर के चीज़ें हैं, फाइनेंशियल सिस्टम को लेकर के चीज़ें हैं, उनको स्ट्रीमलाइन किया जाए। अभी एक्चुअली क्या होता है कि इसमें डिपेंडेंसी बहुत होती है, बिकॉज ये गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन है तो पेपर वर्क बहुत ज़्यादा होता है, परमिशन बहुत ज़्यादा लेनी पड़ती है, चीज़ें किसी एक पर्टिकुलर पर्सन के हैंड में नहीं होती हैं। आपको पता चले कि फाइनेंस के लिए है तो किसी अलग से परमिशन लेनी है, वो परमिशन देगा तब जा कर के चीज़ें होंगी। और ब्यूरोक्रेट यहाँ पे ज़्यादा होते हैं, हो सकता है उनको उतना अच्छा नॉलेज भी नहीं रहता हो, क्योंकि जनरलाइज ब्यूरोक्रेट होते हैं कई बार तो। तो जनरलाइज ब्यूरोक्रेट अगर डिफेंस में बैठे हैं जिनको डिफेंस का अच्छा नॉलेज भी नहीं है, तो यू कैन अंडरस्टैंड कि वो किस तरीके का डिसीजन ले सकते हैं।
ओके, तो अब थोड़ा सा डीआरडीओ के बारे में बात करेंगे। तो डीआरडीओ जो है एक रिसर्च एंड डेवलपमेंट विंग्स है मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस का, जिसका विजन क्या है कि हमें नेशन को एम्पावर करना है। अब एम्पावर कैसे करना है, तो state of art indigenous defence technology से। अब देखो ये स्टेट ऑफ आर्ट क्या मतलब होता है यहाँ पे, देखो स्टेट ऑफ आर्ट का यहाँ पे ये मतलब होता है कि खुद से डिजाइन करना। स्टेट ऑफ आर्ट मतलब कि हमारी जो स्टेट है, जो हम आर्ट बना सकते हैं, उस आर्ट के पॉइंट ऑफ व्यू से हम क्या डिजाइन कर सकते हैं। तो ये डीआरडीओ के द्वारा खुद डिजाइन की गई टेक्नोलॉजीज हैं। डीआरडीओ खुद टेक्नोलॉजीज को डिजाइन करेगा और नेशन को उस तरीके की टेक्नोलॉजी प्रोवाइड करेगा जिससे कि नेशन का एम्पावर हो सके, नेशन एम्पावरमेंट हो सके नेशन का, और नेशन में एक अच्छा डिफेंस सिस्टम बन सके। और साथ ही साथ जो art of, uh, state of art weapon system है वो आर्म फोर्स को देना, इक्विपमेंट आर्म फोर्स को देना, जिससे आर्म फोर्स बढ़िया परफॉर्म कर सके। हालांकि इसने बहुत अच्छी अच्छी चीज़ों पर काम किया है, जैसे कि अग्नि और पृथ्वी मिसाइल बनाया है, ब्रह्मोस बनाया है, तेजस हेलीकॉप्टर बनाया है, लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट जो है, ठीक है। इसके बाद जो है बहुत सारे एयर डिफेंस सिस्टम बनाए हैं, आकाश बनाई है, रडार बनाए हैं, बहुत सारे टैंक बनाए हैं, बहुत सारे, तो बहुत सी चीज़ें डीआरडीओ ने हमें दी हुई हैं। अब क्यों ये इनएफिशिएंटली वर्क कर रहा है इसके बारे में थोड़ा सा समझते हैं कि आखिरकार ऐसे क्या रीज़न आ गए कि ये इनएफिशिएंटली वर्क कर रहा है। तो सबसे पहली चीज़ है कि यहाँ पे हार्मोनाइजेशन नहीं है। ये तो मैंने आपको पहले ही बोला कि क्या होता है प्रॉब्लम कि मल्टीपल एजेंसी इन्वॉल्व है। डीआरडीओ मतलब एक ऑर्गेनाइजेशन है लेकिन उसमें अलग-अलग विंग्स हैं, रिसर्च एंड डेवलपमेंट का अलग है, फाइनेंस का अलग है, एडमिनिस्ट्रेटिव का अलग है। तो उसकी वजह से क्या होता है, जब मल्टीपल एजेंसी इसमें इन्वॉल्व हो जाती हैं और भी चीज़ें कि रिसर्च अगर हो रही है तो उसको फिर हमें बनाना भी है, तो हो सकता है किसी कंपनी से टाई अप हो, किस तरीके से उसका वर्किंग है, तो वो वर्किंग जो है वो मल्टीपल चीज़ों पर डिपेंड करती है। जब चीज़ें मल्टीपल चीज़ों पर डिपेंड करेगी तो आप समझते हैं कि अप्रूवल लेना, चूँकि गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन है तो ऐसे बात नहीं होगी, प्रॉपर लेटर पेपर वर्क होना चाहिए। तो इसी वजह से मल्टीपल एजेंसी इन्वॉल्व हैं और उसी की वजह से हार्मोनाइजेशन अच्छा नहीं है। दूसरी बात है मॉनिटरिंग अच्छी नहीं है। जैसा कि डिफरेंट कमेटी ने देखा है कि इसकी मॉनिटरिंग बहुत अच्छी नहीं है और इसमें क्या होता है कई बार कि फ्रिक्वेंट जो है रिक्वायरमेंट में फ्रिक्वेंट चेंज होता रहता है, और ये अगर चेंज हो रहा है तो ये हम कह सकते हैं कि कहीं ना कहीं डीआरडीओ की मिस्टेक नहीं है, क्योंकि रिक्वायरमेंट तो कौन दे रहा है, डीआरडीओ तो रिसर्च कर रहा है। अब रिक्वायरमेंट कहाँ से आती है, रिक्वायरमेंट आती है आर्म फोर्स से कि हमें किस तरीके की चीज़ें चाहिए, या फिर डिफेंस मिनिस्ट्री से। तो जिस तरीके के इंस्ट्रक्शन आप दोगे उसी तरीके से डीआरडीओ काम करेगी। तो ये एक चीज़ होती है कि अगर आप फ्रिक्वेंट रिक्वायरमेंट में चेंज करोगे, मान लो किसी पर्टिकुलर चीज़ पे आर एन डी चल रही है और आपने जो है उसकी रिक्वायरमेंट बदल दी तो वो आर एन डी वेस्ट है, ठीक है। जिसकी वजह से क्या हो जाता है, कई बार आपने देखा होगा कि डिले होता है और कॉस्ट ओवरटर्न भी होता है।
इसके बाद क्या है कि ये कई बार रिडंडेंट पे वर्क करते हैं। अब ये क्या चीज़ है भाई, रिडंडेंट पे वर्क करते हैं? तो, तो जो इनकी आर एन डी है वो कई बार ऑब्सोलेट टेक्नोलॉजी यानी कि बहुत पुरानी टेक्नोलॉजी पे चलती है, क्योंकि पुरानी टेक्नोलॉजी पे चलेगी तो अब आप समझ सकते हैं कि पुरानी टेक्नोलॉजी से रिडंडेंट एफर्ट है, क्योंकि उनका कुछ इफेक्टिव यूज़ नहीं हो सकता है आर्म फोर्स में। आजकल आपको पता है कि दुनिया कितनी तेज़ी से आगे बढ़ रही है, ऐसे ऐसे वेपन आ रहे हैं, ऐसे ऐसे न्यूक्लियर वेपन आ रहे हैं, केमिकल वेपन आ रहे हैं, तो डीआरडीओ को भी इस तरीके से काम करना पड़ेगा। जो ऑब्सोल्यूट टेक्नोलॉजी है उनको छोड़ करके मॉडर्न टेक्नोलॉजी पे, एडवांस टेक्नोलॉजी पे काम करना पड़ेगा, जिससे उसके एफर्ट वेस्ट ना जाएं और जो भी वो बनाए उसका आर्म फोर्स बहुत अच्छे से यूज कर सके। फिर ब्यूरोक्रेटाइजेशन ऑफ डीआरडीओ, ये मैंने आपको पहले ही बताया है कि ब्यूरोक्रेटाइजेशन होता है। अब इसमें क्या है प्रॉब्लम, मतलब प्रॉब्लम क्या है कि ब्यूरोक्रेट क्या करते हैं, ज़्यादातर प्रोसीजरल एस्पेक्ट पे ध्यान देते हैं कि भाई आपने कहा कि नहीं ये इमरजेंसी है, ये चीज़ पास कर दिए, नहीं पहले पेपर लाओ, इसमें ये कमी है पेपर में। आपने देखा होगा ब्यूरोक्रेटाइजेशन का मतलब यहाँ पे आप सिंपली ये समझ लीजिए कि अगर आपको एक सिंपल डॉक्यूमेंट बनाना है, आप तहसील में जाते हैं तो आपको पता होगा कि कितना परेशानी आपको झेलनी पड़ती है। वही चीज़ यहाँ पे भी होती है, तो उसकी वजह से क्या है आउटकम और डिलीवरी में जो है बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम होता है। और फिर क्या है कि एक तो मोनोपोली है और कोई कंपटीशन की गुंजाइश नहीं है, इसलिए भी ऐसा होता है कि वो आराम से काम करता है। अगर इसमें हम थोड़ा बहुत प्राइवेट सेक्टर इन्वॉल्व कर दें, ठीक है, या फिर जो जनरलाइज्ड ब्यूरोक्रेट हैं उनका जो है उनकी जगह हम एक्सपर्टीज़ ला दें तो भी चीज़ें अच्छी हो सकती हैं और इसकी स्केल भी बढ़ सकती है। अब हमें करना क्या चाहिए एक्चुअली, तो देखिए हम यहाँ पे एक बात की गई है कि हम जो है एक architectural new defence techno industries consortium बनाएंगे। और ये चीज़ अच्छी है कि अगर ये बन जाता है तो इससे क्या फ़ायदा होगा कि इसमें अलग-अलग विंग्स हो जाएंगे, जैसे आर एन डी हो जाएगी, उसी में मैन्युफैक्चरिंग की बात हो जाएगी, उसमें स्ट्रेटजी क्या स्ट्रक्चर है, तो वो सब चीज़ें इसमें कवर हो जाएंगी। तो ये एक हिसाब से हेड की तरह काम करेगा उसमें, और बाकी चीज़ें अपने साइड बाई साइड चलती रहेंगी। मतलब एक हिसाब से इंटीग्रेटेड टाइप का हो जाएगा और एक हिसाब से आप कह सकते हो एक हब टाइप का हो जाएगा, जहाँ पे आर एन डी वाले भी आएंगे, मैन्युफैक्चरिंग वाले भी आएंगे, तो ये सब चीज़ें एक साथ चलेंगी। अब जैसे कि यहाँ पे एक, एक इनोवेशन लिया गया था जिसका नाम था आईडेक्स, यानी कि इनोवेशन फॉर डिफेंस एक्सीलेंस। इस कंसोर्टियम के अंदर क्या किया गया था कि जितने भी इनोवेशन हो रहे हैं, जैसे इनोवेशन जब कोई कोई मतलब जैसे स्टार्टअप होता है, तो स्टार्टअप ने अगर कोई टेक्नोलॉजी लाई है तो उसको आप रिस्पेक्ट दीजिए, मतलब उस पर काम कीजिए। तो इस तरीके से ये कंसोर्टियम उसी तरीके से काम करेगा कि मतलब एक हिसाब से ग्रुप टाइप का काम करेगा। उस ग्रुप में बहुत से लोग होंगे, आर एन डी वाले भी होंगे, मैन्युफैक्चरिंग वाले भी होंगे, स्टार्टअप वाले भी होंगे। तो इस तरीके से किसको क्या मतलब कौन किसके पास क्या इनोवेशन है, वो इनोवेशन कितना अच्छा है, उसके बेसिस पे काम और मैन्युफैक्चरिंग किया जाएगा।
साथ ही साथ अगर हम चाहें तो एक जो है डिफेंस एंड डिफेंस की जो है आर एन डी काउंसिल भी बना सकते हैं। आ, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है अगर बना दें, क्योंकि इसमें क्या करना चाहिए, हमें एक मिलिट्री लीडर और साइंटिस्ट को लेना चाहिए, ब्यूरोक्रेट्स को इसमें नहीं लेना चाहिए क्योंकि ब्यूरोक्रेट्स का कोई काम नहीं होता है। अब जो मिलिट्री लीडर को पता है कि क्या ज़रूरत है उन्हें, तो वो जो है सीधा साइंटिस्ट को बताएँ कि हम ये चाहते हैं। रिक्वायरमेंट कौन देगा, मिलिट्री लीडर, और उसको फुलफिलमेंट कौन करेगा, साइंटिस्ट। तो बढ़िया काम चलेगा, अच्छा कोऑर्डिनेशन में कि इनकी क्या ज़रूरत है और हमें क्या कैसे बनाना है उस चीज़ को, है ना। तो इससे क्या है कि अच्छी रिसर्च हो जाएगी फ्रंटियर टेक्नोलॉजी पे, एक कोलैबोरेशन में काम कर सकते हैं, तो ये सब चीज़ें कर सकते हो। साथ ही साथ हम क्या कर सकते हैं कि जो जैसे नेशनल रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन है, जैसे मान लो डीआरडीओ ही है, तो ये लेबोरेटरी या फिर एकेडमिया या फिर इंडस्ट्री, इन सब चीज़ों से भी कोऑर्डिनेट कर सकता है, इन सब चीज़ों से भी कोलैबोरेट कर सकता है, जिससे लोगों में जो डिफेंस को लेकर के है बड़े इनोवेशन आए, नई नई टेक्निक्स लोग निकालें, स्टार्टअप वाले स्पेशली, तो ये चीज़ की जा सकती है। और प्रोसीजरल जो मेजर हैं उनको हमें कम करना पड़ेगा, हमें या तो जो है इसको डिजिटलाइजेशन करना पड़ेगा या फिर उस चीज़ को जैसे जो जितने भी प्रोसीजरल मेजर्स हैं उसको मिनिमाइज़ करना पड़ेगा, जिससे कि चीज़ों में प्रॉब्लम नहीं हो। और साथ ही साथ हमें क्या करना पड़ेगा कि जैसे कुछ भी अगर हमें मान लो फॉर एग्जांपल हम कोई टेक्नोलॉजी ए पे काम कर रहे हैं, तो अगर उस टेक्नोलॉजी को जब हम इनिशियल स्टेज में हैं तभी अगर कुछ मॉडिफिकेशन करना है आप तब कर दीजिए, ठीक है। बाद में जब आप प्रोडक्शन कर रहे हो उस चीज़ का, सब चीज़ें मतलब फिक्स हो गई हैं, आपको इनोवेशन भी अच्छा लगा, आपने जो टेक्नोलॉजी जो आम हम बना रहे हैं उसमें जो वेपन बना रहे हैं वो भी आपको अच्छे लगे, और उसके बाद जब प्रोडक्शन होने लगा तो आपने बोला नहीं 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 इसमें तो ये चेंज होना चाहिए, तो ये चीज़ बिल्कुल गलत है। अब आप सोचिए कि उसमें कितना इन्वेस्टमेंट हो चुका है, प्रोडक्शन स्टेज पे आ गया है, और उसके बाद आप बोल रहे हो नहीं इसमें ये करेक्शन होना चाहिए, तो इट इज़ नॉट फेयर, ठीक है। और उसके बाद आप बोलो कि DRDO is not performing well, तो ये सही नहीं है। तो जो भी मॉडिफिकेशन है या इम्प्रूवमेंट है it should be on prototype stage, यानी कि पहले जो प्रोडक्शन से पहले, जब तक प्रोडक्ट को फाइनल करने से पहले जो स्टेप है जो होता है उसमें आप मॉडिफिकेशन कितने भी कीजिए नो इशू, लेकिन प्रोडक्शन होने के बाद आप ये चीज़ पे नहीं करना है। ओके, अब हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक है वो है सेंट्रल आर्म पुलिस फोर्स को लेकर के, जिसको हम सी ए पी एफ बोलते हैं। तो अभी रिसेंटली होम मिनिस्ट्री ने बताया है कि one five three two C R C A P F वाले पर्सनल ने जो है उनकी डेथ हुई है सुसाइड की वजह से लास्ट थर्टीन ईयर में। ये बहुत ही चिंता की बात है, क्योंकि बताओ आर्म पर्सनल क्यों ऐसा कर रहे हैं। One five three two is not a small number, भले ये थर्टीन ईयर में हुआ है, it is a big number. इतने ज़्यादा सुसाइड वो भी सी ए पी एफ में क्यों, समझते हैं इसके रीजन को। तो सबसे पहले तो ये समझ लेते हैं कि सी ए पी एफ क्या होता है। सी ए पी एफ जो जैसा कि हमने देखा full form centre arm police force है, लेकिन ये केवल सेंटर आर्म पुलिस फोर्स कह देने से काम नहीं चलेगा। इसमें क्या है कि सेवन टाइप के फोर्सेस होते हैं।
जो कि मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर के अंतर्गत आते हैं। अब इसमें बात करते हैं कि कौन-कौन से फोर्स होते हैं और किन का क्या काम होता है। तो सबसे पहले होता है एसएसबी यानी कि सशस्त्र सीमा बल, जो कि 1963 में बनाया गया था और ये भूटान और नेपाल बॉर्डर को प्रोटेक्ट करते हैं। इसके बाद है बीएसएफ यानी कि बॉर्डर SECURITY फोर्स, ये 1965 में बनाया गया था और ये पाकिस्तान और बांग्लादेश बॉर्डर को प्रोटेक्ट करते हैं। और कई बार जैसे जो एंटी नक्सल ऑपरेशन होते हैं या फिर यूनाइटेड नेशन का जो पीस कीपिंग ऑपरेशन होता है तो वहाँ पे भी ये बीएसएफ के जवान जाते हैं। फिर आता है आईटीबीपी यानी कि इंडो तिब्बत बॉर्डर पुलिस। तो ये नाम से ही पता चल रहा है इंडो तिब्बत है, यानी कि चाइना वाले रीजन में ये काम करेंगे। 1962 में बनाया गया था, चाइना इंडो चाइना बॉर्डर में काम करते हैं। असम राइफल, नाम से ही पता चल रहा है कि असम एरिया यानी कि इंडो म्यांमार बॉर्डर पे काम करते हैं और ये बहुत पुराने हैं, 1835 में बनाए गए थे। इसके बाद CRPF central reserve police force, ये क्या करते हैं? तो ये जनरली इनको किसी बॉर्डर पे नहीं रखा जाता है, ए, मतलब कंट्री के अलग-अलग पार्ट में रखा जाता है, जो कि लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करते हैं, पब्लिक ऑर्डर को मेंटेन करते हैं, इंटरनल SECURITY को मेंटेन करते हैं। उसके बाद आता है सीआईएसएफ यानी कि सेंट्रल इंडस्ट्रियल SECURITY फोर्स, नाम से पता चल रहा है इंडस्ट्रियल, यानी कि जो भी पब्लिक सेक्टर होते हैं स्पेशली जो बहुत इंपॉर्टेंट है, जैसे कि फॉर एग्जांपल मान लीजिए थर्मल पावर प्लांट है या न्यूक्लियर पावर प्लांट है, तो उसको प्रोटेक्शन की ज़रूरत होती है, तो ये सीआईएसएफ वाले वहाँ पे प्रोटेक्शन देते हैं। और केवल वहाँ पे ही नहीं, ये जैसे गवर्नमेंट बिल्डिंग्स हैं, मोनूमेंट्स हैं, एयरपोर्ट्स हैं, न्यूक्लियर इंस्टॉलेशन है, दिल्ली मेट्रो है, वहाँ पे भी सीआईएसएफ वाले ही ड्यूटी करते हैं। नेशनल SECURITY गार्ड एनएसजी, तो एनएसजी किस लिए रखा जाता है कि ये 1986 में बनाया गया था और ये ज़्यादातर कि टेररिज्म को रोकने के लिए एनएसजी का यूज किया जाता है। अब ये सब चीज़ें तो ठीक है, लेकिन अब क्या इशू आ रहे हैं, क्यों सी आई, सी ए पी एफ में ऐसे इशू आ रहे हैं सेंट्रल आर्म पुलिस फोर्स में? तो देखिए ऐसा इसलिए भी होता है, सबसे पहला और इम्पोर्टेंट इशू है कि हाई वैकेंसी। अब वैकेंसी बहुत ज़्यादा है तो ये अच्छी बात है कि वैकेंसी ज़्यादा है तो आपको भरना है, लेकिन प्रॉब्लम कहाँ है कि वो भरी नहीं जा रही है। और जब वैकेंसी नहीं भरी जाएँगी तो इसका इम्पैक्ट किस पे पड़ता है, जो वहाँ पे काम कर रहा है उनको क्या होता है, ओवरलोड, है ना। तो इसकी वजह से बहुत प्रॉब्लम हो जाता है, इसकी वजह से जो बर्डन है एग्जिस्टिंग फोर्स पे वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है और साथ ही साथ जो कंट्री की SECURITY है उस पर भी इसका एक नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ता है। फिर इसके बाद उनको कोई स्ट्रेस मैनेजमेंट के बारे में कुछ नहीं बताया जाता है, है ना। इसी की वजह से जो है सुसाइड बढ़ती हैं और जो है क्लैशेस बढ़ते हैं पर्सनल के बीच में। और फिर ब्यूरोक्रेटाइजेशन हो रहा है आर्म फोर्स का, यानी कि आप जो प्रमोशन है इनके, वो प्रमोशन नहीं करते उतने अच्छे। टॉप पोजीशन पे आप क्या करते हो, जो टॉप पोजीशन है वो ऑक्यूपाइड कर दी जाती है आईपीएस ऑफिसर से, तो इनको एक डिमोरलाइजिंग इफेक्ट मिलता है। आप सोचो जैसे लेफ्टिनेंट है या फिर इसमें अलग अलग पोस्ट होते हैं, तो एक बड़े पोस्ट पर पहुंचने के बाद आप उसको प्रमोट ना करके एक आईपीएस ऑफिसर को ला रहे हो जिसको फोर्स का ज़्यादा कुछ नॉलेज भी नहीं है, तो कहीं ना कहीं उनको एक डिमोरलाइजिंग इफेक्ट लगेगा ना कि हमने इतनी अच्छे से फोर्स ज्वाइन किया, इतना काम किया फोर्स पे, और हमको प्रमोट ना करके एक आईपीएस को प्रमोट कर दिया है। तो ये चीज़ नहीं होनी चाहिए, क्योंकि आईपीएस फोर्स के बारे में उतना अच्छा नहीं जानेगा जितना कि जैसे लेफ्टिनेंट है, सब लेफ्टिनेंट है, बहुत सारे लोग होते हैं उसमें, बहुत सारी पोस्टेड होती हैं, जितना वो जानते हैं। ओके, अब जो हमारा नेक्स्ट प्रॉब्लम है वो है कि वहाँ पे क्या है कि in house grievances redressal mechanism नहीं है कि मान लो कभी कोई प्रॉब्लम हुआ पर्सनल के बीच में तो वो किसको इन्फॉर्म करें, ये चीज़ वहाँ पे नहीं है। साथ ही साथ क्या है, इंफ्रास्ट्रक्चर की भी बहुत कमी है वहाँ पे, ना तो इलेक्ट्रिसिटी कई बार नहीं मिलती है, जैसे कि बॉर्डर आउटपोस्ट पे इलेक्ट्रिसिटी की कमी हो जाती है तो उसका भी एक वर्किंग कंडीशन पे नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ता है। ठीक है, इसके बाद जो मॉडर्न वेपन नहीं है हमारे फोर्स के पास, जैसा कि अभी हमने डीआरडीओ में भी देखा है कि वो कई बार क्या होता है एब्सोल्यूट ऑब्सोल्यूट टेक्नोलॉजी पे काम करते हैं, जो कि टेक्नोलॉजी अभी एग्जिस्टिंग ही नहीं है या फिर ओल्ड टेक्नोलॉजी है, तो कोई फ़ायदा नहीं है। अगर उसी तरीके के आम या मॉडर्न वेपन आप इनको नहीं दोगे, मॉडर्न वेपन नहीं दोगे, तो उससे क्या हो जाएगा कि इनको, इनके लिए प्रॉब्लम होगा ना, इनकी तो जान जाती है। अगर मान लो थोड़ा बहुत भी कॉन्फ्लिक्ट कहीं पे हो गया तो अगर सामने वाले के पास अच्छे वेपन है और हमारे पास अच्छे वेपन नहीं है, तो आजकल तो वेपन से ही वॉर लड़े जाते हैं, तो प्रॉब्लम हो जाएगा। हम्म, साथ ही साथ क्या है कि जो जैसे इनके प्रोक्योरमेंट प्रोसेस होते हैं वेपन को, तो वो भी बहुत ज़्यादा कम्बर्शन है, टाइम कंज्यूमिंग है, ये भी एक इशू है। और डिमांड फ्रॉम स्टेट्स, स्टेट से भी डिमांड आती है कई बार, क्योंकि स्टेट डिपेंडेंट करती है सीएपीएफ में। अगर कोई भी लॉ एंड ऑर्डर का इशू हुआ तो यहाँ पे भी आप देखिए कि स्टेट भी डिमांड कर रही है, वैकेंसी आपने भरी नहीं है तो आप कहाँ पे भेजोगे सीएपीएफ को, तो उसकी वजह से जो सीएपीएफ होते हैं उन पर ओवरलोड बहुत ज़्यादा रहता है। कुछ डेटा बैंक देखते हैं तो अभी देखिए आप 11 लाख जो है टोटल सैंक्शन स्ट्रेंथ है सीएपीएफ की। 3.7% जितने भी सीएपीएफ हैं उसमें वुमेन का रिप्रेजेंटेशन है और 83,000 पोस्ट जो है वो अभी सीएपीएफ में वैकेंट हैं। अब क्या स्टेप करना लेना चाहिए जिससे कि इनका इम्प्रूवमेंट हो सके? देखिए सबसे पहले तो क्या है कि हमें स्पेशल फोर्स बनाने चाहिए स्टेट में। स्पेशल फोर्स क्या, जो स्टेट में रहेंगे, जो स्टेट के लॉ एंड ऑर्डर को मैनेज करेंगे बढ़िया से, और जो एग्जिस्टिंग पुलिस फोर्स है उनको भी हमें थोड़ा बहुत ट्रेनिंग वगैरह दे करके, इक्विपमेंट दे करके उनको भी मॉडर्नाइज करना होगा।
इसके बाद जो है ट्रेनिंग मेथड जो है हमें अच्छे करने पड़ेंगे, क्योंकि अभी ट्रेनिंग को तो हमने बोला मॉडर्नाइज करो, ट्रेनिंग मेथड बहुत ही ज़्यादा कन्वेंशनल टाइप के होते हैं, पुराने टाइप के होते हैं, ऑब्सोल्यूट होते हैं, तो उनको हमें और मॉडर्न तरीके से ट्रेनिंग देनी चाहिए जिससे कि वो अच्छा परफॉर्म कर सकें। ठीक है, इसके बाद जो है वुमेन का रिप्रेजेंटेशन बढ़ाना होगा। वुमेन जितना ज़्यादा रहेंगी तो उतना अच्छा और भी काम होगा, वो भी एक अच्छे से काम कर सकते हैं। और उनके लिए जो ट्रेनिंग है या फिर जो ये ट्रेनिंग करिकुलम है वगैरह है, तो उसको भी सेपरेटली डिज़ाइन करना होगा। जो अग्निवीर वाला है, अग्निवीर को अभी आप क्या करते हो कि टेन परसेंट ही रिजर्वेशन है अग्निवीर को कि उनको आप सी ए पी एफ में लोगे आगे, मतलब उनका एक टाइम लिमिट होता है शायद आई थिंक चार साल, कि चार साल वो जॉब करेंगे उसके बाद जा सकते हैं। तो उनको आप टेन परसेंट ले रहे हो तो टेन परसेंट क्यों ले रहे हो आप, जो है उनको पूरा ले लो ना अभी जब तक आपकी वैकेंसी फुलफिल नहीं हो जाती है। इसके बाद जो ग्रीवेंसेस रिड्रेसल मैकेनिज्म है ये अच्छी होनी चाहिए, क्योंकि अगर ये होगी तो जैसे मान लो किसी पर्सनल को किसी दूसरे पर्सनल से या किसी सीनियर से कोई प्रॉब्लम है या कोई सीनियर उसको टॉर्चर कर रहा है, हैरेसमेंट कर रहा है, तो उसका जो है एक प्रॉपर सॉल्यूशन उसको मिलना चाहिए, तभी जा कर के चीज़ें सही हो पाएंगी। तो ये सुसाइड के केसेस भी कम हो जाएंगे। तो जो है डिले अगर किसी भी प्रमोशन में उनको नहीं करना है हमें, क्लैशेस अगर हो रहे हैं तो उनको हमें सॉर्ट आउट करना है, हरासमेंट नहीं करना है, ये सब चीज़ें करना है। और साथ ही साथ हमें फोर्स को कुछ ऐसे आइडिया बताने चाहिए, कुछ ऐसे साइंटिफिक मेथड बताने चाहिए, जैसे कि योगा है, मेडिटेशन है, या फिर और भी कई तरीके हैं जिससे कि स्ट्रेस कम होता है, क्योंकि उनको स्ट्रेस तो बहुत ज़्यादा रहता है। आप सोचो कि एक तो इतना ज़्यादा काम करना है, फैमिली से दूर है, कुछ लाइफ का भी पता नहीं है कब क्या होगा, तो इसीलिए उनको जो है स्ट्रेस फ्री रखने के लिए हमें थोड़े बहुत प्रोग्राम चलाने होंगे। ओके, अब जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक है वो है inter service organisation, command control and discipline. तो इंटर सर्विस का यहाँ पे क्या मतलब है कि देखिए हमारी तीन बॉडी होती हैं, आपने एयरफोर्स, आर्मी और नेवी, लेकिन कुछ इनके बीच से भी बनाई जाती हैं, जैसे कि अंडमान एंड निकोबार कमांड। तो अंडमान एंड निकोबार कमांड है, नेशनल डिफेंस एकेडमी है, नेशनल डिफेंस कॉलेजेस हैं। तो इन सब में क्या होता है कि ये तीनों, जैसे एयरफोर्स, ठीक है, एयरफोर्स से कोई एक पर्सन आएगा, आर्मी से कोई एक पर्सन आएगा, या फिर नेवी से भी कोई एक पर्सन आएगा, या फिर जहाँ पे जैसी रिक्वायरमेंट है तो अलग-अलग जगह फोर्सेस से नेवी, एयरफोर्स और आर्मी से पर्सनल आते हैं इस पर्टिकुलर चीज़ में। अब यहाँ पे प्रॉब्लम क्या होती है वो समझते हैं। तो इसको बोलते हैं हम इंटर सर्विस ऑर्गेनाइजेशन, जैसे कि एग्जाम्पल आपको बताया अंडमान एंड निकोबार कमांड। तो अब यहाँ पे प्रॉब्लम क्या होगा इससे कि अलग-अलग ये आ रहे हैं, मान लो एक नेवी का कोई आया, एक एयरफोर्स का और एक आर्मी का। तो अब क्या प्रॉब्लम हो जाएगा कि जो इनका कमांडर इन चीफ होता है, जैसे मान लो अंडमान एंड निकोबार का एक कमांडर इन चीफ होगा, या फिर जिसको हम ऑफिस इन कमांड बोलते हैं, आईएसओ भी बोलते हैं कई बार, तो उसको, तो उसको ये पावर नहीं होती कि इन पे वो कोई एक्शन ले सके या फिर इनके खिलाफ कोई एडमिनिस्ट्रेटिव पावर का यूज कर सके।
तो ये जो है सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती है। अब जैसे मान लो यहाँ पे कोई पर्सन गया है तो आप उस पर कोई एक्शन नहीं ले सकते हो, उस पर कोई ना तो अगर वो प्रॉपरली वर्किंग नहीं कर रहा है या कुछ भी, मतलब whatever may be the issue, तो आप उन पर जब एक्शन नहीं ले सकते हो तो ये बड़ी प्रॉब्लम है। ना तो आप उस पर डिसिप्लिनरी एक्शन ले सकते हो, ना ही कोई एडमिनिस्ट्रेटिव पावर आप उस पर अपनी लगा सकते हो। तो उसकी वजह से क्या हो जाता है कि जो पर्सन सर्विंग कर रहा है इन आईएसओ में, उसको क्या करना पड़ता है कि कुछ भी अगर ऐसा करना है तो जो मेन यूनिट है उसका, जैसे वो आर्मी का है तो आर्मी वाले से परमिशन लेनी पड़ती है। तो ये जो प्रोसेस है बहुत ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग, कम्बर्शन और फाइनेंशियल इम्प्लीकेशन आते हैं इसको लेकर के। तो इसीलिए जो है ये नीड आई है कि हमें जो है आईएसओ को इस तरीके से एम्पावर करना चाहिए, थोड़ा सा कंट्रोल देना चाहिए सर्विस पर्सनल के ऊपर, और उसी को के तहत ये हमारा जो बिल आया है वो काम कर रहा है। अब की हाईलाइट क्या है इसमें, क्या बिल में लाया है? तो सबसे पहले तो इन्होंने डिफाइन किया कि इंटर सर्विस ऑर्गेनाइजेशन क्या होता है, जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया कि ज्वाइंट सर्विस कमांड, जिसमें पर्सन अलग-अलग फोर्सेस से, जैसे एयरफोर्स, आर्मी और नेवी से आएंगे, कम से कम दो से तो होने चाहिए, तीन से हो तो वेल एंड गुड, दो से तो होनी चाहिए। अब जो है सेंटर जो है आईएसओ को बनाएगा, यानी कि जो पर्सनल बिलोंग करेगा दो या दो मतलब तीनों सर्विसेज से, ठीक है, उसको हमने बताया कि उसको क्या बोलेंगे, ज्वाइंट सर्विस कमांड बोलेंगे। और जो आईएसओ है वो जो है सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा उसमें अपॉइंट किया जाएगा। अब यहाँ पे जो कमांडर इन चीफ है या फिर जो आईएसओ है, ठीक है, आईएसओ में जो कमांडर इन चीफ है, ठीक है, तो अभी आईएसओ हो गया जैसे कि अंडमान एंड निकोबार, तो उसमें जो कमांडर इन चीफ है या जो उसका हेड है, ठीक है, आईएसओ का, तो उसको अब एम्पावर किया गया है कि वो डिसिप्लिनरी एक्शन और एडमिनिस्ट्रेटिव एक्शन ले सकता है किसी भी पर्सनल के अगेंस्ट। लेकिन, लेकिन अगेन यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि अगर वो आर्मी का है तो आपको आर्मी में क्या डिसिप्लिनरी एक्शन और एडमिनिस्ट्रेटिव एक्शन हो सकता है उसके अकॉर्डिंग लेना है, नेवी का है तो नेवी के अकॉर्डिंग लेना है, और एयरफोर्स का है तो एयरफोर्स के अकॉर्डिंग लेना है। और ये ऑर्गेनाइजेशन एग्जिस्ट रहेगी क्योंकि इसकी ज़रूरत पड़ती है कई बार, ठीक है। और साथ ही साथ जो है सेंट्रल गवर्नमेंट इसको सुपरिंटेंडेंट करेगी आईएसओ को, ठीक है। तो आईएसओ जो है सीधा सेंट्रल गवर्नमेंट के अंतर्गत आएगा, सेंट्रल गवर्नमेंट इसको डायरेक्शन इशू करेगी जब जैसा कि नेशनल SECURITY या फिर जनरल एडमिनिस्ट्रेटिव से लेकर के या कोई भी और जहाँ पे भी इनकी ज़रूरत है आईएसओ की, वहाँ पे गाइडलाइन सेंटर के द्वारा दी जाएंगी और उनको फुलफिल करना होगा। अब बात करते हैं जो न्यूज़ शॉर्ट्स में है। तो सबसे पहला है कि मोबाइल यूजर प्रोटेक्शन रिफॉर्म। अब भाई ये क्या चीज़ है मोबाइल यूजर प्रोटेक्शन रिफॉर्म, बात करते हैं, जस्ट अ सेकेंड।
ओके ओके, तो मोबाइल यूजर प्रोटेक्शन रिफॉर्म, तो अभी मिनिस्ट्री ऑफ कम्युनिकेशन ही आएगा इसमें, क्योंकि मोबाइल से रिलेटेड तो कम्युनिकेशन ही आता है। तो मिनिस्ट्री ऑफ कम्युनिकेशन ने दो यूजर प्रोटेक्शन रिफॉर्म लाए हैं जो सप्लीमेंट करेंगे संचार साथी पोर्टल को। अब ये क्या चीज़ है भाई, देख लेंगे। तो दो चीज़ें इन्होंने बोली हैं। सबसे पहला है कि पॉइंट ऑफ सेल और दूसरा है केवाईसी रिफॉर्म। यानी पॉइंट ऑफ सेल का क्या मतलब है कि point of sale registration reform. ये क्या मतलब है कि जैसे अब कोई भी जो मोबाइल बेच रहा है, चाहे वो फ्रेंचाइजी हो, एजेंट हो, डिस्ट्रीब्यूटर हो, उसको लाइसेंस लेना पड़ेगा। बिना लाइसेंस के वो नहीं बेचेगा। तो इससे क्या होगा कि फ्रॉडलेंट प्रैक्टिस आराम से जो है पता चल जाएंगी कि कौन फ्रॉड कर रहा है। इसके बाद केवाईसी रिफॉर्म, केवाईसी रिफॉर्म में इन्होंने क्या बोला है कि जो डेमोग्राफिक डिटेल है वो कैप्चर की जाएगी आपके क्यूआर कोड को स्कैन करके जब आपका प्रिंट मतलब आप अपना आधार दोगे, ठीक है। अब ये संचार साथी पोर्टल क्या होता है और ये क्या काम करता है? तो संचार साथी पोर्टल जो है एम्पावर करता है मोबाइल सब्सक्राइबर को कि वो अपना मोबाइल कनेक्शन जो खो गया उसको पा सकते हैं। कैसे कि यहाँ पे आप इस पे जाके देख सकते हैं, इस पे पोर्टल होते हैं दो तरीके के। अगर आपका मोबाइल लॉस्ट हो गया है या फिर आप ये देख सकते हैं कि आपके नाम पे कितनी सिम्स हैं, कितने मोबाइल हैं, है ना, तो ये सब चीज़ें आप देख सकते हो। तो इनके पास एक ये डेटा बैंक है अच्छा, तो उससे आप पता लगा सकते हो कि आपके नाम पे कोई फर्जी चीज़ तो नहीं है। अगर कोई फर्जी सिम भी है तो आप उसको डीएक्टिवेट करा सकते हो, या फिर आपका मोबाइल लॉस्ट हो गया तो आप उसको ब्लॉक करा सकते हो, ठीक है। तो इससे क्या है कि आप ये सब चीज़ें कर सकते हो, और अगर मिल जाता है तो वो आपको रिटर्न कर देंगे, नहीं मिला तो आपका ब्लॉक तो हो ही जाएगा, तो वो कुछ यूज़ नहीं कर पाया, उसके भी किसी काम का नहीं रहेगा। अब बात करते हैं एक्वेस्टिक साइड चैनल अटैक। ये क्या चीज़ है भाई? एक्वेस्टिक, एक्वेस्टिक का मतलब क्या होता है? साउंड से रिलेटेड। तो यहाँ पे क्या है कि जैसे ए आई इनेबल्ड डीप लर्निंग होती है, जो ए आई टूल है या फिर जो लैपटॉप है, उनमें जो कीवर्ड यूज होता है वो सेम कीवर्ड होता है, ठीक है। अब कीवर्ड जब सेम यूज हो रहा है तो इससे क्या, इससे क्या नुकसान है, समझते हैं। देखो ध्यान से सुनना, अभी जो लैपटॉप है और जो एआई है दोनों में सेम कीवर्ड यूज हो रहा है। तो अब इसका यूज करके ये जो साइबर अटैक किया जाता है, अब साइबर अटैक कैसे किया जाएगा समझना। जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस होता है ये क्या करता है कि आपके पासवर्ड को डिकोड करता है। कैसे डिकोड करता है? अब चूंकि जब आपने लैपटॉप में कुछ डाला होगा पासवर्ड, तो उससे पर्टिकुलर की को प्रेस किया होगा और पर्टिकुलर की ने कुछ साउंड जनरेट किया होगा, तो उस साउंड को ये एनालाइज करते हैं, उस साउंड को ये डिकोड करते हैं और आपके पासवर्ड को ये हैक करते हैं। तो ये साइबर अटैक है, ठीक है। और किस तरीके से हो रहा है आप सोचिए।
है ना। एस सी ए जो है ये मतलब काइंड ऑफ हैकिंग करता है क्रिप्टोग्राफिक एल्गोरिदम के थ्रू, जो बेस कर, जो मतलब जैसे एनालिसिस ऑफ एक्जुलरी सिस्टम के बेसिस पे, जैसे कोई एक्जुलरी सिस्टम है, जैसे यहाँ पे लैपटॉप हो गया या आपका मोबाइल हो गया या फिर कुछ भी, तो उसके बेसिस पे ये चीज़ों को एनालाइज करते हैं, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स देखते हैं, पावर कंजम्पशन देखते हैं, कीबोर्ड से साउंड देखते हैं, प्रिंटर वगैरह, मतलब बहुत सी चीज़ें देख करके ये पता लगाते हैं कि आखिरकार आपका पासवर्ड क्या होगा और इस तरीके से ये आप पे अटैक करते हैं। ओके, अब जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक है वो है spike non line of sight, ठीक है, non line of sight anti tank guided missile. तो ये एक मिसाइल बनाई गई है किसके द्वारा, इंडियन एयरफोर्स को भी ये मिसाइल मिली है जो कि इसराइल ने बनाई है, जिसका नाम है स्पाइक नॉन स्पाइक एनलॉस, आप बेटर रहेगा एनलॉस यानी कि लाइन ऑफ साइट, ठीक है, spike NLOS anti tank guided missile, ठीक है। अब यहाँ पे इन्होंने क्या किया है, इसको इंटीग्रेटेड किया गया है विथ रशियन ओरिजिन फ्लीट, जिसका नाम है M I seven one seven B five helicopter के साथ इसको रखा गया है, उसके साथ ही अपनी काम करने वाली है उस हेलीकॉप्टर के साथ, मतलब उस हेलीकॉप्टर पे लॉन्च की गई है, वहाँ से जहाँ कहीं पे भी हमें दागना है तो वहीं से हम लोग दागेंगे इसको। जस्ट अ सेकेंड, कहाँ गया, हम्म, ठीक है। अब जैसा कि पहले ही देखा है कि डिजाइन और डेवलप की गई है इसराइल के द्वारा। ओके, अब ये क्या काम करने वाली है तो देखते हैं, इसके काम भी देख लेते हैं। तो ये कैपेबल है एनिमी के टारगेट को डिस्ट्रॉय करने के लिए, जहाँ पे माउंटेन के पीछे भी अगर कोई है तो वहाँ पे भी ये डिस्ट्रॉय कर देगी। बहुत अच्छे से इफेक्टिव है, 25 किलोमीटर की रेंज में, लाइट वेट है, फायर एंड फॉरगेट टैक्टिक्स पे काम करती है, मतलब आपने फायर कर दिया भूल जाओ, आपका टारगेट हिट हो जाएगा अगर उनका कोई प्रोटेक्शन सिस्टम नहीं है तो। ओके, अब जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक है ये है Swathi weapon locating radar mountain, जिसको डब्ल्यू एल आर एम बोला जा रहा है, यानी कि वेपन लोकेटिंग रडार माउंटेन। अब ये क्या चीज़ है, तो इंडियन आर्मी ने अभी क्या किया है, एक Swathi W L R M बनाया है, जिसको ये क्या कर रहे हैं कि हॉस्टाइल आर्टिलरी को कम्बैट करने के लिए बनाया। अब यहाँ पे देखिए मेन एम क्या है यहाँ पे वो समझिए कि ये लोग क्या करने वाले हैं कि इनको माउंटेन या हाई लैटिट्यूड पे ये सिस्टम रखने वाले हैं, रडार रखने वाले हैं। अब ये रडार क्या करेगा, इलेक्ट्रॉनिकली स्कैन करेगा कोई भी वेपन को कि कोई वेपन इंडिया की साइड तो नहीं आ रहा है, अगर आ रहा है तो उसको ये उससे इंडिया को प्रोटेक्ट करेगा। और ये बनाया किसने है, भारत इलेक्ट्रॉनिक लिमिटेड बेंगलोर ने, यानी कि वी एल बेंगलोर ने, ठीक है। अब ये कहीं पे भी यूज किया जा सकता है, जनरली तो माउंटेन के लिए बनाया गया था, लेकिन इसका डब्ल्यू एल आर जो प्लेन वर्जन है वो भी आ गया है। ये जो है आपकी एडवांस सिग्नल प्रोसेसिंग टेक्नोलॉजी पे काम करता है, डिटेक्ट करता है और ट्रैक करता है कोई मोटर है, रॉकेट लॉन्चर है, फायर ट्रेजेक्टरी है या कुछ भी स्पाइक जो हमारे यहाँ पे आ सकती है।
उसको ये आराम से ट्रैक करता है। <clears throat> इसके बाद बात करेंगे अस्त्र मिसाइल की। तो अस्त्र मिसाइल जो है एक लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट तेजास पे सक्सेसफुली टेस्ट की गई है, मतलब तेजास पे लगा करके इसको टेस्ट किया गया है और इसका टेस्ट जो है सक्सेसफुल हुआ है। ये जो है एक विजुअल रेंज से भी ज़्यादा जाता है, एयर टू एयर मिसाइल है जो कि डीआरडीओ ने ही डेवलप की है। ओके, अब इसकी रेंज कितनी है? तो रेंज इसकी 80 टू 110 किलोमीटर है अगर एम के वन से देखा जाए, और 160 किलोमीटर है अगर एम के टू से देखा जाए। एल्टीट्यूड जो है इसका 20 किलोमीटर है और मैक्सिमम स्पीड 4.5 मैच है, यानी कि साउंड की स्पीड की 5 गुना, ऑलमोस्ट 5 गुना, 4.5 गुना। और ये जो है, एक मिनट, हाँ, अब थ्री डी प्रिंट प्रिंटेड बॉम्ब, अब ये क्या चीज़ है भाई? तो देखिए थ्री डी प्रिंटेड जो बॉम्ब है ये एक्चुअली बताते हैं आपको, ये एक हिसाब से आपको कंफ्यूज करने के लिए है, मतलब है तो थ्री डी प्रिंटेड, लेकिन कैसे कंफ्यूज कर रहे हैं? तो यूक्रेन ने अभी क्या है थ्री डी प्रिंटेड बॉम्ब बनाए हैं जो कॉम्बैट करेंगे क्या उसके जो एम्यूनेशन शॉर्टेज पड़ रहा है रशियन के साथ। अब कैसे कॉम्बैट करेंगे? तो यूक्रेन के वेपन मेकर ने क्या किया है कि अपने आर्म और एम्यूनेशन को इम्प्रूव करने के लिए इस तरीके के बॉन्ड बनाए हैं। अब इसमें ये क्या करता है कि थ्री डी प्रिंटेड केसिंग बनाता है और उसमें जो है सी फोर एक्सप्लोसिव जो है भर देता है। इनको हम कई बार कैंडी बॉम्ब बोलते हैं। अब देखिए ये इस तरीके के बॉम्ब है, वहाँ पे जाएंगे, थोड़ा सा अटैक करेंगे और इनका कोई ज़्यादा इम्पैक्ट नहीं पड़ेगा। ऐसा नहीं कि बहुत ज़्यादा ये बड़े बॉम्ब है, इम्पैक्ट कुछ नहीं पड़ेगा। ये उस तरीके से हैं जैसे कि दीवार वाले नहीं होते थे, दीवार पटाखे आपने सुना होगा कि दीवार में उनको मारो तो आवाज़ आती थी, हाँ कि फूट गया है उसको, मतलब आपको माचिस लगाने की ज़रूरत नहीं थी। उसी तरीके का कुछ ये सिस्टम है कि आप वहाँ पे फेंक दो तो थोड़ा सा इम्पैक्ट करेगा, जिससे उन्हें लगेगा कि हाँ इनके पास भी चीज़ें हैं। मतलब शॉर्ट टर्म के लिए ठीक है कि थोड़ा बहुत वहाँ पे कुछ लोगों को तो इफेक्ट करेगा, कुछ लोगों को मार भी सकता है जितना। और ये इसकी अच्छी बात यह है कि इसको आप कितनी भी साइज़ में बना लो और चीप और इफेक्टिव भी है, बहुत डिफरेंट साइज़ में, छोटे से छोटा बड़े से बड़ा आप बना सकते हो, जैसा भी आपकी रिक्वायरमेंट है। इसके बाद जो कुछ मिलिट्री एक्सरसाइज न्यूज़ में उनके बारे में बात करते हैं, तो सबसे पहले है ऑस इंडेक्स 23, नाम से ही पता चल रहा है ऑस, ऑस का मतलब हो गया ऑस्ट्रेलिया, ठीक है। और इंडेक्स का मतलब देखो A U S I N D, यहाँ पे देखो बहुत कई बार ये चीज़ें आप देखा करो, A U S I N D और फिर ई एक्स, देखो सिंपल सा नाम है, ऑस्ट्रेलिया इंडिया एक्सरसाइज, ठीक है। तो ये जो मैरीटाइम एक्सरसाइज है जो कि इंडियन नेवी और रॉयल ऑस्ट्रेलियन नेवी के द्वारा के बीच में होती है। फिर इसके बाद है ब्राइट स्टार 23, ये भी एक ट्राई सर्विस एक्सरसाइज है जो कि इस बार इजिप्ट में हेल्ड हुई है। पहली बार जो है इंडियन एयरफोर्स ने इसमें पार्टिसिपेट किया है। और जैसे कंट्री हैं जैसे यूएस है, सऊदी अरबिया है, ग्रीस है, कतर है, ये सब इसमें पार्टिसिपेट करते रहते हैं।
Okay friends, thank you, thank you very much for listening, thank you very much for watching the video. अब आपसे बस एक रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो पे आप कमेंट ज़रूर कीजिएगा, जिससे हम आपसे हर बार यही रिक्वेस्ट करते हैं। देखिए जितना ज़्यादा आप कमेंट करेंगे, आपको वीडियो के बारे में जो भी लगा, जो भी आपका पॉइंट ऑफ व्यू है, यू आर मोस्ट वेलकम, आप कमेंट कीजिए जिससे सीरीज़ को और भी बेटर बनाया जा सके। ठीक है, वीडियो अगर आपको पसंद आया तो इसको लाइक कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you, thank you very much for discussion.